Hi guys, very good morning to all of you. कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका आज के सेशन में। एंड स्टार्ट करने जा रहे हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट। जी हाँ, बच्चों के मन में बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारी जिज्ञासा है। टीआरजी कैसा पढ़ाएगा, नाम तो बहुत सुना है, कैसा पढ़ाएंगे। उम्मीद करते हैं इससे पहले आपने हमारे किसी और सब्जेक्ट का स्वाद जो है डेफिनेटली चख लिया होगा, तो आपको हमारे स्टाइल के बारे में पता है। और एक डिस्क्लेमर यहां पर दे दूं बच्चों, अगर बाई चांस आप इस लेक्चर पर पहुंच चुके हैं और आपने अब तक इंट्रोडक्शन लेक्चर को नहीं देखा है तो पहले जाइए और इस इंट्रो लेक्चर को देखकर आइए, क्योंकि अगर आपने इंट्रो लेक्चर नहीं देखा तो ये लेक्चर और आगे आने वाले जो लेक्चर हैं शायद उसमें कहीं ना कहीं आपको कुछ कंफ्यूजन रह जाए। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं because intro lecture के अंदर बहुत डिटेल में हम अपनी सारी पद्धति को समझाते हैं कि किस तरह से हम पढ़ाने वाले हैं, किन किन चीजों का खास ध्यान रखने वाले हैं और कौन सी चीजें ऐसी हैं जो मैं आपके लेवल पर एक्सपेक्ट करता हूं। बीइंग अ स्टूडेंट, अगर आप मेरे साथ ये सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो आपके एंड पर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहने वाली है। अगर किसी के मन में कुछ ऐसा हो कि यार सब्जेक्ट मुश्किल है, पास कैसे होंगे, एग्जेम्पशन कैसे आएंगे, अच्छे मार्क्स कैसे आएंगे, तो ऐसे सारे वहमों को अपने मन से निकालकर फेंक दीजिए, क्योंकि अगर आप हमारी क्लास ले रहे हैं तो किसी प्रकार की दिक्कत आपको आने नहीं देंगे। मित्रों, ये हमारा दावा हैगा। चलिए देर किस बात की है, कुछ कुछ लिखकर जो है बातचीत स्टार्ट करेंगे। मैं अपनी इंट्रोडक्शन दे दूं सर, CA rahul garg, बाकी आप बच्चों को पता होगा। एंड उम्मीद करते हैं आप हमारे सो-, सारे के सारे सोशल मीडिया चैनल पर जुड़े होंगे, तो समय समय पर भिन्न भिन्न भांति भांति के अपडेट्स आप तक पहुंचते रहे होंगे। अब हम बिना समय गंवाए अपने सब्जेक्ट की शुरुआत करते हैं मित्रों, जिसका नाम हैगा है फाइनेंशियल मैनेजमेंट। तो आइए लिखेंगे मेरे संग, फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्या होता है, क्यों होता है और कैसे इससे डील करना होता है, सारी बात यहां पर करने वाले हैं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्या है? ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट दो वर्ड से मिलकर बना है, एक है फाइनेंशियल और दूसरा है मैनेजमेंट। मैनेजमेंट करनी है किस चीज की? फाइनेंसेस की मैनेजमेंट करनी है दोस्तों। फाइनेंस का मतलब क्या होता है? पैसा। और जब हम फाइनेंशियल मैनेजमेंट की बात करें, हम किसी हाउस होल्ड की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे बिजनेस की, बड़े बिजनेस की। तो बड़े बिजनेस में फाइनेंस का मतलब सिर्फ पैसा नहीं है, इसका मतलब है बहुत सारा पैसा। जैसे वो एक फिल्म आई थी जी, एक फिल्म आई थी धमाल, एक गोवा में एक बड़े से डब्ल्यू के नीचे बहुत सारा पैसा। तो ये फाइनेंस का मतलब है बहुत सारा पैसा। We are not talking about the small sum of money but about the huge sum of money. तो जब मैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट बोलता हूं तो हमारा यहां पर कहने का तात्पर्य है कि we are talking about the management of finances. किस चीज की बात कर रहे हैं भाई दोस्तों? मैनेजमेंट ऑफ फाइनेंसेस की। और फाइनेंसेस का मतलब क्या है? फाइनेंसेस का मतलब है बहुत सारा पैसा।
बहुत सारा पैसा। मैंने कहा we are talking about a particular kind of organisation. हम बात कर रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन की, हाउस होल्ड की बात नहीं कर रहे। एक ऑर्गेनाइजेशन के पास बहुत सारा पैसा आता है, फिर उस पैसे को इन्वेस्ट करते हैं, वहां से रिटर्न आती है। तो यार ये जो इतना सारा पैसा है, obviously it has to be seen कि आप इसको सही तरीके से मैनेज करें। लेट्स एज्यूम आपके पास बहुत सारा पैसा आ गया, मान लीजिए आपको लत लग गई जुए की और आपने जुआ खेलना स्टार्ट कर दिया और पहले दाव में ही आप पांच करोड़ रुपए जीत गए। फिर आपने कहा भगवान तेरा लाख लाख शुक्र है, बस मेरा जुए की जो लत थी आज से मैं खत्म करता हूं क्योंकि अब मेरे पास पैसा आ गया है। आपके पास वो पांच करोड़ रुपए आगे सवाल उठा कि आप उसको खर्च कैसे करने वाले हो। हमने हिस्ट्री में बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स देखे हैं रियलिटी में, <laughs> मतलब रियल लाइफ के एग्जाम्पल्स हैं जहां पर लोगों के पास एकदम से बहुत सारा पैसा तो था लेकिन दे डिड नॉट नो कि भैया इसको मैनेज कैसे करें, तो उनका सारा पैसा खत्म हो गया और जिस ऊंचाइयों तक वो पहुंच सकते थे उस पैसे की बदौलत मित्रों उत्थे तक पहुंच ही नहीं पाए। इसीलिए कहते हैं कि भाई अगर आपके पास पैसा है तो उसको मैनेज सही तरीके से आपको करना आना चाहिए। That's why this subject is with us. हमें सीखना होगा कि किस तरह से हमें यह काम करना है। नॉर्मली हमारे फील्ड में एक प्रोफेशनल के काम में एक महत्वपूर्ण काम यह भी होता है, कंपनीज हायर करती हैं, असाइनमेंट्स देती हैं कि भाई हमने इस प्रोजेक्ट में पर्टिकुलर से पैसा लगाना है, तो आप बताइए क्या हमारे लिए सही होगा या नहीं होगा, क्या ये चीज फायदेमंद साबित होगी या फिर नुकसानदायक साबित होगी। तो भिन्न भिन्न प्रकार के एनालिसिस करते हुए हमें अपनी ओपिनियन, अपनी एडवाइस, अपनी सजेशन एक्सेट्रा देना रहता है। अब सवाल ये उठा कि क्या ये सब्जेक्ट किसी और नाम से भी जाना जाता है या फिर कहीं से इसको रिलेट किया जा सकता है। जब से हम लोग कॉमर्स फील्ड में आए तब से, जब से कॉमर्स फील्ड में आए तब से एक सब्जेक्ट जो हमारे बचपन का सब्जेक्ट बन गया जिसको कहते हैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग। ये डेबिट क्रेडिट वाली बात हम कर रहे हैं, we are talking about the debit credit बात, फाइनेंशियल अकाउंटिंग। इस सब्जेक्ट का बाद में जाकर एक दूसरा रूप सामने आया, दूसरा रूप नहीं बेसिकली एक नया सब्जेक्ट हमारे सामने आया जिसका नाम पड़ा cost अकाउंटिंग। क्या करते हो मिस्टर पेन, अभी अभी तुम में नए सेल हमने डाले और तुम ऐसे बात करोगे, वेरी बैड। बच्चे क्या सोचेंगे तुम्हारे बारे में। cost अकाउंटिंग। और अब जो पढ़ रहे हैं जिसका नाम है फाइनेंशियल मैनेजमेंट, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इस सब्जेक्ट का एक और नाम होता है मैनेजमेंट अकाउंटिंग। ये नाम बेसिकली लिया जाता है बीकॉम एक्सेट्रा में। जब मैं भी छोटा बच्चा था, मैंने भी बीकॉम करी थी, मेरे पास भी बीकॉम फाइनल में सब्जेक्ट होता है मैनेजमेंट अकाउंटिंग, फाइनेंशियल मैनेजमेंट का ही दूसरा नाम है। तीनों में कॉमन क्या आ गया, accounts, अकाउंट, अकाउंट। बच्चे देखते कहते हैं अरे accounts के तीन टाइप हो गए। accounts के तीन टाइप नहीं है, तीनों बहुत डिफरेंट चीज है। फाइनेंशियल अकाउंटिंग का मेन काम क्या होता है, <laughs> Recording aspect, recording and accounting aspect की भाई जितने भी बिजनेस में मॉनेटरी ट्रांजैक्शन हो रही है ना, उसको क्या करो, रिकॉर्ड कर लो। और रिकॉर्ड करने के बाद क्या करो, उसको फिर लेजर में लेकर, पहले जर्नल में मतलब रिकॉर्ड कर ले, फिर लेजर में लेकर जाओ, ट्रायल बैलेंस, फाइनल अकाउंट। तो बेसिकली प्रॉफिट निकालना मकसद हो गया। किसी प्रकार का कंट्रोल मैकेनिज्म फाइनेंशियल अकाउंटिंग में नहीं चलता। वहां पर सिंपल सा इतना काम है कि भैया रिकॉर्डिंग करो और उसके बाद हमें बता दो कि फाइनल रिजल्ट क्या आया।
उसके बाद एक सब्जेक्ट आया जो कि आपने ऑब्वियसली पढ़ा है पहले, cost अकाउंटिंग। Cost अकाउंटिंग नामक सब्जेक्ट में अकाउंटिंग की जाती है किस चीज की, cost की। और वहां पर बड़े फक्र से कहते हैं कि यार इस सब्जेक्ट का जो काम है वो ट्रेडर के लिए नहीं है, वो मैन्युफैक्चरर के लिए है, क्योंकि ट्रेडर की cost बहुत कम है जबकि मैन्युफैक्चरर की cost बहुत ज्यादा है, तो वहां पर scope of cost accounting is much more. जब एक पर्सन बिजनेस कर रहा है, किसी चीज को मैन्युफैक्चर कर रहा है, तो ऑब्वियसली उसे खर्चों का ध्यान रखना होगा। अगर कोई भी पर्टिकुलर एक्सपेंस ज्यादा हो गया तो हो सकता है उसके प्रोडक्ट का cost बढ़ जाए, प्रोडक्ट का cost बढ़ेगा तो उसका सेलिंग प्राइस बढ़ाना पड़े, जिसकी वजह से it is possible that he may not compete with the other people in the industry. तो इसके लिए सब्जेक्ट है cost अकाउंटिंग। फिर लास्ट में आ गया मैनेजमेंट अकाउंटिंग, जो कि हमारा सब्जेक्ट है। ध्यान से सुनना एक चीज, जब भी हम कुछ इस प्रकार की बात करते हैं, ये चित्र आपने देखा होगा, अगर आपने बिजनेस स्टडी नाम का सब्जेक्ट पढ़ा है, ये चित्र बड़ा फेमस होता था, ये चित्र बड़ा फेमस होता था। Top level management, middle level management, lower level management. तो बेसिकली जो फाइनेंशियल और cost अकाउंटिंग के सब्जेक्ट्स हैं, those deal with the middle level, जो आपके फाइनेंशियल और cost वाले सब्जेक्ट हो गए। फाइनेंशियल और cost अकाउंटिंग जो सब्जेक्ट हो गए बेसिकली मिडिल लेवल मैनेजमेंट के, क्योंकि डिसीजन मेकिंग बहुत ज्यादा नहीं है। टॉप लेवल मैनेजमेंट वो मैनेजमेंट है जिसका मेन काम होता है डिसीजन मेकिंग। मिडल और लोअर लेवल वाले बेसिकली ऑपरेशंस करते हैं, ऑपरेशनल एस्पेक्ट्स देखते हैं, लेकिन क्या होगा कैसे होगा वो सब चीजें पॉलिसीज डिफाइन करना, that all flows from the top level of management. Management accounting ऐसा सब्जेक्ट है आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो कि टॉप लेवल मैनेजमेंट से संबंध रखते हैं। रीजन बीइंग क्योंकि management accounting oblique financial management is all about taking the decisions. यहां पर हम डिसीजन लेंगे और डिसीजन भी कौन से, मैं वापस आपको ऊपर लेकर जाना चाहूंगा और दिखाना चाहूंगा। यहां पर हमने क्या लिखा था, मैनेजमेंट ऑफ फाइनेंसेस, और फाइनेंसेस का मतलब है बहुत सारा पैसा। तो बहुत सारे पैसे से संबंधित जो डिसीजन लेना होगा ऑब्वियसली वो कौन लेगा, वो top level management. Let's say आपकी फैमिली में एक डिसीजन लिया जाना है, आपके पास एक पुरानी कार थी उसको बेचकर एक नई कार लेनी और बजट है फैमिली का पंद्रह लाख रुपए। अब फैमिली का हिस्सा तो आप भी हैं, लेकिन क्या सिर्फ आपके कहने पर ही नई गाड़ी आ जाएगी? जी नहीं। आपको कोई पापा वो वाली कार ना देखने बड़ी अच्छी लगती है वो ले ले, लेकिन पापा क्या सोचेंगे, और भी बहुत सारे फैक्टर हैं, क्या आपके पास उतनी पार्किंग स्पेस है या नहीं, पता लगे आप सोच रहे हैं सर एसयूवी लेंगे, लेकिन पापा कह रहे नहीं बेटा हम <coughs> एसयूवी नहीं ले सकते, सिडान भी नहीं ले सकते, हम तो हैचबैक कार ले सकते हैं या फिर लेट्स से सिडान ले सकते हैं, लेकिन एसयूवी नहीं ले सकते। आपके फैमिली में लेट्स से कोई बुजुर्ग है, अब एसयूवी है उसमें चढ़ने के लिए भाई उसका जो व्हील, उसका जो आपका क्या बोलते हैं उसे मैं भूल गया, ग्राउंड क्लियरेंस जो है ज्यादा है एसयूवी की, तो चढ़ने के लिए थोड़ा सा कठिन होगा। लेकिन अगर कोई बुजुर्ग है तो सिडान गाड़ी में हैचबैक में आराम से बैठ पाएंगे। उसके बाद माइलेज, भाई इंडिया में चाहे आप कोई सी भी गाड़ी लेने चले, लेट्स से आप फरारी लेने चले गए, तब भी एक मन में सवाल होता है यार एवरेज कितना देगी। तो यार आपको तो लग रहा है बस जो दिखने में शूशा गाड़ी है वो वाली ले लें, लेकिन ऐसे थोड़ी होता है।
देखना पड़ेगा ना एवरेज कितनी है। मतलब कहने का क्या है, क्योंकि बहुत सारा पैसा इन्वॉल्व है तो उसका डिसीजन कौन लेगा? अकेले आप डिसीजन नहीं ले सकते, फैमिली में जो बड़े लोग हैं वो उसका डिसीजन लेंगे, मतलब टॉप लेवल मैनेजमेंट, समझ रहे हैं आप। तो सिमिलरली बिजनेस में भी जब डिसीजन लिए जाने हैं बड़े बड़े, तो भाई वो कौन लेगा? Top level management. अब हम समझते हैं कि यार ये मैनेजमेंट अकाउंटिंग एक्चुअल में करता क्या है। ऊपर ऊपर से बात तो समझ आ गई कि बहुत सारा पैसा, बहुत सारा पैसा, बहुत सारा पैसा, तो भाई ये बहुत सारे पैसे की बात थोड़ा डिटेल में की जाए। तो हम क्या करते हैं, अपने सामने एक बैलेंस शीट बना लेते हैं। और बैलेंस शीट कैसी? टी शेप वाली बैलेंस शीट समझने के पर्पस के लिए। ये मत सोचना कि सर ये टी शेप बैलेंस शीट क्यों बना रहे, समझने के पर्पस के लिए हम टी शेप बैलेंस शीट जो है बना लेते हैं अपने सामने। बैलेंस शीट के अंदर हम लायबिलिटी साइड पर कुछ कुछ लिख लेते हैं, मेजर मेजर चीजें। इक्विटी शेयर कैपिटल हो गया, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का रफ में है इसलिए मैं ये इस प्रकार से लिख रहा हूं, रिजर्व एंड सरप्लस हो गया, debenture oblique bond oblique loan हो गए, और उसके बाद आपकी करंट लायबिलिटीज आ गई। मेजर मेजर चीजें जो है हमने यहां पर लिख ली। On the other side fixed assets, जिसको आप पीपीई इंटेंजिबल किसी भी कैटेगरी में रख सकते हैं। उसके बाद आ गए आपकी investments etcetera, long term investments and current assets, loans and advances. Normally इतनी चीजें जो है हमारी बैलेंस शीट में रहती हैं। नॉर्मली मैंने कहा नॉर्मली इतनी चीजें हमारी बैलेंस शीट में रहती हैं। हम बैलेंस शीट नहीं सीख रहे, बैलेंस शीट के माध्यम से मैं आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट के कुछ एस्पेक्ट्स जो है वो सिखाना चाह रहा हूं। अब एक बिजनेस जो है उसकी बैलेंस शीट ऐसी दिखती है, इसका मतलब क्या है ध्यान से समझना। जब एक पर्सन बिजनेस कर रहा है, आप सिर्फ अपने पैसे से एक लॉन्ग रन में सर्वाइव शायद ना कर पाए अगर आपका एम बहुत बड़ा है। मैं कह रहा हूं अगर आपको प्रॉपर मन में कि यार मेरे को कंपनी बनानी है, बहुत अच्छे से बिजनेस सेटअप करना है, बहुत सारे लोगों को स्टेक होल्डर को साथ लेके चलना है, तो सिर्फ शायद आपका पैसा जो है उसके लिए भरपूर साबित ना हो, तो आप तरह तरह के जो है तरह तरह से फंड्स अरेंज करते हैं। जब आप फंड्स अरेंज करते हैं वो फंड्स कहां पर दिखते हैं? आपकी लायबिलिटी साइड पर दिखते हैं, जो लॉन्ग टर्म नेचर के फंड्स हैं। इक्विटी शेयर कैपिटल का मतलब जो आपने लॉन्ग रन में इक्विटी शेयर होल्डर से पैसा उठाया है। Preference share capital again denotes the long term amount of money जो आपने प्रेफरेंस होल्डर से उठाया। रिजर्व एंड सरप्लस तो वही पैसा है जो कि आपके पास अपना पुराना है। और debenture bond loan again it is the amount जो कि आपने या तो किसी बैंक से लोन के फॉर्म में या फिर लोगों से डिबेंचर की फॉर्म एक्सेट्रा में पैसा आपने लिया है लॉन्ग टर्म नेचर का। अब ऐसा तो है नहीं, मान लो आपको 100 करोड़ रुपए की जरूरत है और आप मार्केट में गए, आपने कहा बैंक को मेरे को 100 करोड़ चाहिए, 100 करोड़ दे दो, और बैंक कहता ठीक है ले लो, 20% इंटरेस्ट, आप खुशी खुशी ले आए। अरे यार अगर ऐसे काम करोगे तो अच्छे बिजनेसमैन कैसे बनोगे? 100 करोड़ चाहिए जाकर 20% उठा ले, अरे उससे बेटर था इक्विटी शेयर कैपिटल आईपीओ ले आते या फिर किसी और तरह से फंड्स को अरेंज करने की कोशिश करते। जब एक बिजनेसमैन पैसा लेकर आता है।
आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपने डिबेंचर को, आपने लेट से बैंक से लोन ले लिया 20% पर, मतलब हर साल 100 करोड़ रुपए के अमाउंट ऑफ लोन पर आपको 20 करोड़ का इंटरेस्ट देना है। अरे दोगे कहां से, कमाना भी तो होगा। I want to keep my cost as a businessman to the minimum level. Businessman हमेशा अपने खर्चे मिनिमम रखना चाहेगा। तो यहां पर आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट का पहला एस्पेक्ट आता है जिसको बोला जाता है फाइनेंसिंग डिसीजन। आपके बिजनेस में ये चीजें जो सारी हमें दिख रही हैं लॉन्ग टर्म नेचर की, basically this is denoting the long term financing. और हमें ऐसा सोर्स ऑफ फाइनेंसिंग चूज करना है जिसकी cost मिनिमम से मिनिमम हो। फाइनेंसिंग का कौन सा एरिया चूज करना है जिसकी cost बिल्कुल मिनिमम हो। ऐसे ही उठाकर जाकर नहीं लिया है कि चलो यार मन कर रहा है तो लोन उठा लिया, इस बार मन कर रहा है इक्विटी उठा लिया। You have to carefully think. आपको एनालाइज करना है। एनालाइज करेगा कौन? आप लोग करेंगे, क्योंकि मैं आपको सिखाऊंगा। इसलिए हमने कहा कि हमारे प्रोफेशन का एक इंपॉर्टेंट एरिया है management of the financing and management of the finances. और क्योंकि बहुत सारा पैसा यहां पर इन्वॉल्व है तो आपको केयरफुली यहां पर कंप्यूटेशन ऑफ cost करते हुए देखना होगा और फिर डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज का कंपैरिजन करना होगा, एनालिसिस करना होगा, उसके बाद ही हम फाइनल डिसीजन दे पाएंगे। तो हमारे सिलेबस का सबसे महत्वपूर्ण जो हिस्सा है जो कि हम आज के लेक्चर में स्टार्ट भी करेंगे, थोड़ा सा समझने के बाद जब फाइनली फर्स्ट चैप्टर पर आएंगे, फाइनेंसिंग डिसीजन पर हम आएंगे, राइट। मान लीजिए आपने अपने बिजनेस की फाइनेंसिंग करवा ली। फाइनेंसिंग मतलब आपने लोगों से पैसा तो ले लिया, लेकिन मैंने अभी क्या समझाया, चाहे इक्विटी हो, प्रेफरेंस हो, डिबेंचर, बॉन्ड, लोन, कुछ भी हो, आपको एवरी ईयर इनको रिटर्न तो देना ही देना है। लेकिन रिटर्न कैसे दोगे इन लोगों को? जब आप पहले कमाओगे, you need to now invest this money. पैसा इकट्ठा हो गया इज वन पार्ट, पैसा इकट्ठा हो गया, now I need to invest this money somewhere so that वहां से मैं रिटर्न कमा सकूं और इन लोगों का जो पैसा है, जो cost है, वो इनको दे सकूं और बैलेंस ऑब्वियसली बिजनेस प्रॉफिट के लिए काम करते भाई, तो बैलेंस अपने लिए बचा सकूं। Now the next come, the next point comes investment of this funds. अगर आप एसेट साइड पर देखते हैं आपको एक फिक्स्ड एसेट और एक इन्वेस्टमेंट दिखेगा। बेसिकली ये क्या चीजें हैं? Long term investment of the funds. ये क्या चीजें? Long term investment of the funds. तो जहां पर आपको पैसे इन्वेस्ट करने हैं, मान लीजिए हमारे पास पैसा इकट्ठा हो गया 100 करोड़, अब हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए बी सी, तीन ऑप्शन है, मैं तीनों में से कहीं पर भी पैसा लगा सकता हूं। ऑब्वियसली पैसा लगाने से पहले हम जानना चाहेंगे कि यार कहां पर हमें बेस्ट रिटर्न आएगी। अगर मैंने एक बार ऑप्शन ए में पैसा लगा दिया और दो हफ्ते बाद मन किया कि नहीं यार मजा सा नहीं आ रहा, ऑप्शन बी में लगाते हैं, इज इट पॉसिबल? मान लीजिए आपका जो एग्जांपल मैं कंटिन्यू करता हूं कि 15 लाख रुपए की गाड़ी लेनी है, आपने गाड़ी खरीद ली डैश लेट्स से होंडा सिटी, बाद में आपको लगा कि नहीं यार मजा सा नहीं आ रहा, दो हफ्ते बाद आप कहते हैं यार मैं चेंज करना चाहता हूं विद सम अनदर ब्रांड, क्या ये पॉसिबल है? क्या आप शोरूम में जाकर होंडा सिटी वापस करके अपने 15 लाख रुपए ले सकते हो? नॉट पॉसिबल. मैंने एक बार चीज बेच दी उसके बाद कोई वापस नहीं लेगा। तो पहले ही।
क्योंकि ये डिसीजन बाद में रिवर्स नहीं हो सकता। आपको पहले ही सोच समझकर अपना पैसा लगाना होगा। एंड जब हमारे सामने ऑप्शन ए बी सी है तो यहां पर फिर से एज अ प्रोफेशनल हमारा रोल होता है बिजनेसमैन के लिए कि हम तीनों ऑप्शंस को इवेल्युएट करेंगे, जिस जिस टाइप की रिटर्न्स आ रही हैं, किस किस टाइमिंग पर आ रही हैं, सब चीजों को ध्यान में रखते हुए एक फाइनल रिटर्न निकालेंगे for the purpose of comparison, और वही ऑप्शन चूज करेंगे जो कि बेस्ट हो। ये हमारा सेकंड कैटेगरी आता है अपने सिलेबस का, जिसको बोलते हैं इन्वेस्टमेंट डिसीजन। इस चैप्टर को प्यार से कैपिटल बजटिंग भी कहा जाता है। जैसे ही बच्चे सुनते हैं, बच्चों में खौफ, कैपिटल बजटिंग, कैपिटल बजटिंग, अरे लन्ना मुन्ना सा चैप्टर है, डरने की आवश्यकता नहीं है। जब हम करेंगे तो सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी, कोई दिक्कत ही नहीं। और उसके अलावा बच्चे कह रहे हैं सर बैलेंस शीट में ना भी सर ये बचा हुआ, सर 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 ये बचा हुआ, सर करंट एसेट और करंट लायबिलिटी बचा हुआ। तो यार ये तो बचपन की चीज हो गई, करंट एसेट करंट लायबिलिटी। अब तक मैंने जो बात किया फाइनेंसिंग एंड इन्वेस्टिंग, वो दोनों थी लॉन्ग टर्म नेचर की चीजें, ये क्या शॉर्ट टर्म नेचर की चीजें विद इन ट्वेल्व मंथ्स वाली। सो जब मैं इन चीजों को एक साथ देखता हूं, जब मैं इन दोनों चीजों को एक साथ देखता हूं तो यहां से हमारा डिसीजन कौन सा बनता है, वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट। तो ये भी हमारे सिलेबस में चैप्टर होगा वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, जहां पर हम बात करेंगे करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटीज की। तो मेरे ख्याल से आप बच्चों को समझ में आ रहा है कि हम किस टाइप की बात जो इस सब्जेक्ट में करने वाले हैं। एंड इसको मैं पॉपुलरली कह सकता हूं कि हमने किया क्या, सिलेबस की मैपिंग की है हमने। सर बस इतने ही चैप्टर हैं? जी नहीं, इसके अलावा कुछ और चीजें होती हैं, पेरिफेरल चीजें जिनको हम कहते हैं, कुछ और चैप्टर्स ही मिलेंगे जो कि संबंध रखेंगे इसी तरह की चीजों से। तो सिलेबस की मैपिंग होगी कि हमारे सिलेबस में एक फाइनेंसिंग डिसीजन है, एक इन्वेस्टिंग डिसीजन है, एक वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट है। बच्चे आप पूरी लाइफ में कहीं पर भी ये जो सब्जेक्ट है ऑब्वियसली ऐसा नहीं कि हमारे सिर्फ हमारे कोर्स में ca में, cs में, आईसीडब्ल्यू जिसको cma बोला जाता है वहां पर भी है। कोई भी एमबीए देखेंगे आप, एमबीए इन फाइनेंस है, पूरे कंट्री में, पूरी कंट्री के पूरे वर्ल्ड में आप कहीं पर भी देखेंगे जहां पर एमबीए फाइनेंस पढ़ाया जा रहा है, ये तीन चैप्टर आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। आप बीकॉम में किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, आपको ये तीन चैप्टर मिलेंगे मिलेंगे, बिकॉज ये तीनों चैप्टर, ये तीन चीजें जो है बेसिकली जान है फाइनेंशियल मैनेजमेंट की। इसके अलावा कहीं कहीं पर चैप्टर्स इनके अलावा, इन तीनों के अलावा कुछ कई जगह पर कुछ चैप्टर्स ऐड हो सकते हैं, कम हो सकते हैं, ज्यादा हो सकते हैं, इट मे बी एनीथिंग, लेकिन ये तीन, these are the soul of the subject. ये तीनों चैप्टर हमेशा रहेंगे और हमेशा थे, हैं और रहेंगे। ठीक है, एक डायलॉग बन गया, ये था, ये है और ये रहेगा हमेशा जानी। तो ये सिलेबस की बात हो गई। जब भी किसी सब्जेक्ट को पढ़ते हैं, अपन का स्टाइल है कि पहले सब्जेक्ट के बारे में थोड़ा बच्चों को बता दिया जाए सो दैट हम कंफर्टेबल फील करें। हमें पता होना चाहिए कि यार पढ़ने क्या वाले हैं, क्यों पढ़ने वाले हैं। तो क्यों का मतलब समझ आ गया, क्योंकि अपना सपना मनी मनी, बहुत सारा पैसा इन्वॉल्व है गए। सर हमने ना बहुत सुना है सर, आप जब पढ़ाते हो ना तो सर आप गाने भी गाते हो, ऐवें रुस्सिया ना कर मेरी हीरिए, के तेरे वाजों कोई भी नहीं मेरा, के तेरे वाजों कोई भी नहीं। Sir sir thank you sir sir.
बड़ा कमॉन बेटा कमॉन, ये लीजिए। तो हम आगे की बातचीत के लिए पूर्ण तरीके से तैयार हैं। मैं जरा इसको थोड़ा सा सेटअप कर दूं क्योंकि अब हम मेन कूदने वाले हैं। हमारा स्टाइल बड़ा सिंपल है पढ़ाने का, हम क्लास में समय किसी प्रकार से वेस्ट नहीं करते। मैक्स मेन काम है पढ़ाना, लेकिन हाँ ऑनलाइन क्लास है ना, बच्चे कहते हैं सर बोर हो जाएंगे, तो उस बोर को दूर करने के लिए हम आपका एंटरटेनमेंट साथ साथ करते रहेंगे। मित्रों चिंता की आवश्यकता नहीं हैगी है। ये लीजिए, उम्मीद करते हैं स्क्रीन पर आप सब कुछ देख पा रहे हैं। सो, सबसे पहली कैटेगरी अगर मैं यहां पर लिखता हूं, I talked with you about the financing decisions. अभी चैप्टर की शुरुआत नहीं हुई है, जब चैप्टर स्टार्ट होगा फर्स्ट मैं आपको बताऊंगा, अभी आप सिर्फ देखेंगे। फाइनेंसिंग डिसीजन जब लिखना होगा तो मैं बताऊंगा। फाइनेंसिंग डिसीजन में बच्चे देयर आर फोर ब्रांचेस, ये चार ब्रांचेस आर दी चार चैप्टर्स बेसिकली। तो जब हम फाइनेंसिंग डिसीजन पढ़ रहे हैं, मैं आपको वन टू थ्री फोर और इसी सीरियल ऑर्डर में चैप्टर्स करवाऊंगा। सबसे पहला जो चैप्टर है इसका नाम है cost of capital. Second chapter का नाम है पुत्र लीवरेज। थर्ड चैप्टर का नाम है कैपिटल स्ट्रक्चर। ते फोर्थ चैप्टर का नाम है थियरीज ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर। सभी चैप्टर फाइनेंसिंग डिसीजन के अंदर आते हैं, सब में एक कॉमन थीम है, येट जो पॉइंट्स ये टच अपॉन करेंगे चारों चैप्टर अलग से, that will be absolutely different. लेकिन कॉमन थीम क्या रहेगा, that we will be talking about the long term finances only, that is equity, preference, reserve, surplus, debt etcetera. इसे नोट कर लेंगे। ये फाइनेंसिंग डिसीजन के अंदर चार चैप्टर आएंगे। आज फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे Cost of Capital, जब ये खत्म होगा तो लीवरेज चैप्टर, जब वो खत्म होगा तो कैपिटल स्ट्रक्चर, और जब कैपिटल स्ट्रक्चर खत्म होगा तो थियरीज ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर पर हम चले जाएंगे। इस तरह से हम इसकी पढ़ाई को करेंगे। हमारा जो चैप्टर वन आज स्टार्ट होने वाला है उसका नाम है भैया Cost of Capital, ठीक है, उसका नाम है Cost of Capital. तो हम यहां पर आ जाते हैं और चैप्टर का नामकरण जो है करते हैं Cost of Capital. लिख लेंगे जी मेरे संग संग, Cost of Capital. जल्दबाजी बिल्कुल नहीं, हर चीज को अच्छे से समझना है, विद लॉजिक समझना है, ठीक है ना। और जो हमारा पढ़ाने का तरीका है, दोनों चीजें, कुछ टीचर्स ऐसे हैं जो सिर्फ कॉन्सेप्ट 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 पर ध्यान देते हैं, उनके पास बहुत ज्यादा कॉन्सेप्चुअल नॉलेज है ऐसा कहा जाता है, और वो सिर्फ कॉन्सेप्ट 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 पढ़ाते हैं। कुछ चैप्टर हैं, कुछ टीचर हैं, वो कहते हैं क्वेश्चन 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 कराएंगे। हम सब कुछ कराएंगे, कॉन्सेप्चुअल नॉलेज भी है वो भी देंगे, लेकिन किसी भी सिर्फ एक चीज पर फोकस नहीं करेंगे।
एग्जाम में पास होने के लिए, जीवन में सक्सेसफुल होने के लिए, जहां तक इस सब्जेक्ट की बात है, हमें दोनों ही चीजों पर पकड़ अपनी मजबूत बनानी पड़ेगी। अगर मैं आपको सिर्फ कॉन्सेप्ट सिखा दूं, क्वेश्चन ना ही कराऊं, बहुत बार बच्चे पूछते हैं सर इस बैच में क्या आप क्वेश्चन भी कराते हो? पुत्र जे मैं क्वेश्चन नहीं कराए ना, जे सारे खाली कॉन्सेप्ट कराते तो उससे जीवन में कुछ भी नहीं कर पाना। एग्जाम में जब जाओगे कॉन्सेप्ट तो याद होगे लेकिन क्वेश्चन कर ही नहीं पाओगे। क्या आप वीडियो देखकर स्विमिंग करना सीख सकते हैं? सर मैंने वीडियो देखा, वहां पे ना बंदा ऐसे ऐसे कर रहा था, सर मैंने सोचा मैं भी पानी में जाके सर ऐसे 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 कर लूंगा तो स्विमिंग आ जाएगी। सर मैंने देखा ऐसे ना वो बो एंड एरो की गेम होती है सर, ऐसे पकड़ के करना है, तीरंदाजी में निशाना लगाना है, ओलंपिक में मेडल ले आऊंगा सर। बेटा ऐसे नहीं होता, यू नीड टू प्रैक्टिस। और हमारे सब्जेक्ट की प्रैक्टिस आउटडोर जाकर नहीं करनी, इंडोर ही करनी है। तो हमारा जो अटेंशन है वो दोनों चीजों की तरफ है। जिन बच्चों ने पहले कोई भी सब्जेक्ट पढ़ा है, जो मैं उम्मीद करता हूं पढ़ा होगा, उन बच्चों को स्टाइल पता है कि हम किस तरह से पढ़ाते हैं, CA Rahul Garg टीआरजी का स्टाइल क्या है। लेकिन जो बच्चों ने नहीं भी पढ़ा उनके लिए थोड़ा सा बता दें, हम जो भी चैप्टर करेंगे हर चैप्टर को हम ब्रेक करेंगे भिन्न भिन्न कॉन्सेप्ट्स में। मान लीजिए पहले चैप्टर के अंदर पंद्रह कॉन्सेप्ट हैं, अठारह हैं, सोलह हैं। सर ये कैसे पता चलता है? बेटा ये मैं बनाता हूं। सर क्या हम भी बना सकते हैं? जी नहीं, इसके लिए बहुत सालों का एक्सपीरियंस और एक पावरफुल माइंड चाहिए। और ये काम मैं आपके ऊपर नहीं सौंपता, ये काम मैं पहले करके रखता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल पहला चैप्टर करने वाले हैं तो ये मेरी कॉन्सेप्ट की शीट है, ठीक है ना, ये आपके किसी काम के नहीं है, मैं आपको क्लास में लिखवाऊंगा। तो ये मेरी नॉलेज के लिए जहां पे मैं अपना पूरा कॉन्सेप्चुअलाइज करके आता हूं चैप्टर को। तो आपको जब मैं चैप्टर करवाऊंगा कॉन्सेप्ट वन, कॉन्सेप्ट वन का हेडिंग, फिर उसके बाद हम उस कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे, कॉन्सेप्चुअल नॉलेज लेंगे उसके बारे में, लिखेंगे बहुत कुछ, सो that आप भूले नहीं। बिकॉज बच्चे रियल लाइफ में क्या है, वो गजनी फिल्म के कैरेक्टर की तरह बिहेव करते हैं। आज तो याद है लेकिन शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस भूल जाएंगे, तो मैं सारी चीजें ऑलमोस्ट आपको लिखवा दूंगा। और फिर उस कॉन्सेप्ट से संबंधित जो प्रश्न होंगे वो मैं आपको क्लास में करवाऊंगा। और फिर उस कॉन्सेप्ट से संबंधित कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो मैं चाहूंगा आप खुद से प्रैक्टिस करें, वो मैं आपको मार्क करवाऊंगा आपकी किताब के अंदर। तो वो वाले क्वेश्चन आप क्लास खत्म होने के बाद कर लेंगे। इसी तरह हम अगले कॉन्सेप्ट पर जाएंगे, कॉन्सेप्ट नंबर दो पर पहले उसका नाम, उसका हेडिंग लिखेंगे, डिस्कस करेंगे, कॉन्सेप्ट के बारे में लिखेंगे, फिर उस कॉन्सेप्ट से संबंधित क्वेश्चन करेंगे क्लास में और उससे संबंधित कुछ क्वेश्चन होमवर्क के लिए आपको दे दिए जाएंगे। तो ये फ्लो हमारा हर चैप्टर में चलता है, जिसकी वजह से हमारा स्टूडेंट एग्जाम में झंडे गाड़ कर आता है, मैक्सिमम से मैक्सिमम मार्क्स लेकर आता है, क्योंकि दोनों चीजें स्ट्रांग है, कॉन्सेप्ट पर पकड़ भी है और क्वेश्चंस की भरपूर प्रैक्टिस की है, सो दैट एग्जाम में जब हम जाएं तो हमें किसी प्रकार की चिंता ना हो। और अगर बाय चांस एग्जाम में कोई पॉइंट ऐसा आ गया जो क्लास में डिस्कस नहीं हुआ, तो कॉन्सेप्ट अगर आपको पता है तो आप बड़े इजीली ऐसे प्रश्न को भी हैंडल कर पाएंगे, ठीक है ना। तो आइए Cost of Capital, ये सारी कहानी मैंने बताई क्योंकि अब हम इस चैप्टर के अंदर डीप डाइव कर रहे हैं, बिल्कुल उसी प्रकार से जैसा मैंने भी आपको एक डेमो दिया। Concept one, Cost of Capital chapter लिखेंगे जी concept one basics, concept one basics. पहले समझ लेते हैं Cost of Capital का मतलब क्या है। जैसा मैंने आपको कहा, when I did the mapping of the syllabus, balance sheet की लेफ्ट साइड पर गए, आप अब गल कितने, there is a long term financing, equity, preference, reserve, surplus, debenture, bond, loan etcetera. And मैंने क्या कहा, जब भी एक बिजनेसमैन को पैसा रेज करना है वो यही चाहेगा कि यार ऐसे सोर्स से पैसा रेज करो जहां पे मेरी cost मिनिमम से मिनिमम आए। लेकिन पता कैसे चलेगा कहां पर मिनिमम है, तो हमें पहले उसको कंप्यूट करना पड़ेगा। Means there is some cost involve. तो यहां पर हमारे चैप्टर का नाम क्या है, sorry, Cost of Capital. Sir आपने तो कहा था डिबेंचर की cost में निकालेंगे, रिजर्व सरप्लस की, लेकिन यहां तो सिर्फ कैपिटल लिखा है बेटा। फाइनेंशियल मैनेजमेंट में कैपिटल वर्ड जब यूज करते हैं, capital means all the long term sources of finance. लिखने में चाहे कैपिटल आ रहा है, लेकिन यहां पर कैपिटल का मतलब क्या है, capital encompasses all the things which are there in the long term financing, चाहे वो इक्विटी है, प्रेफरेंस है, रिजर्व्स है, डिबेंचर, लोन या बॉन्ड है, सबको कैपिटल बोला जाता है। और cost का मतलब क्या हो गया, खर्चा, cost निकालना, एक्सपेंस निकालना। तो बेसिकली जितने भी कैपिटल, जितने भी सोर्स ऑफ फाइनेंस है, सबका cost हम यहां पर निकालना सीखेंगे इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंतर्गत। और ये जो मैंने बात बोली, आइए इसको लिख लें कॉन्सेप्ट वन बेसिक्स में। आइए, capital means all the long term sources of finance. मित्रों मेरे साथ साथ लिख लेंगे, capital means all the long term sources of finance. Cost means expense. बिल्कुल लेमैन, बिल्कुल लेमैन की तरह लिख रहे हैं, किसी के भी मन में किसी प्रकार का डाउट नहीं आएगा। Capital means all the long term source of finance, cost means expense. तो अब अगर मैं इन दोनों को एक साथ कहना चाहूं, cost of capital means, cost of capital means the cost to be incurred, cost of capital means the cost to be incurred for various sources of finance. ठीक है ना भाई, cost का मतलब अलग से सीख लिया, कैपिटल का मतलब अलग से सीख लिया, और अब कह दिया Cost of Capital का मतलब क्या है, it means the cost to be incurred for various sources of finance. बिल्कुल क्लैरिटी के साथ समझ में आ जाना चाहिए।
The cost varies as per the risk attached to a particular source. The cost varies as per the risk attached to a particular source. Obviously आपके मन में ये सवाल आ सकता है कि यार सबकी cost जो है वो अलग-अलग क्यों है? क्योंकि सबका रिस्क अलग-अलग है। बचपन से शायद एक चीज आपने सुनी होगी definitely, high risk high return. जो जितना ज्यादा रिस्क लेता है वो उतना ज्यादा रिटर्न पाता है। और बॉलीवुड मूवीज में तो अक्सर ये यूज किया जाता है, जब तक रिस्क नहीं लोगे तब तक रिटर्न नहीं मिलेगा। तो भाई हाई रिस्क हाई रिटर्न ऐसा नॉर्मली कहा जाता है। इसीलिए कुछ ऐसे सोर्स ऑफ फाइनेंस हैं जिनमें, जिनमें जो रिस्क है वो कम है। तो भाई अगर रिस्क कम है तो उसका cost यानी कि रिटर्न भी जो है कम होगा। अभी आपके मन में आ सकता है यार कई बार सर वर्ड यूज कर रहे हैं cost, तो कई बार यूज कर रहे हैं वर्ड रिटर्न, चक्कर क्या है? सुनिए, लेट्स से ये कैसा लेट्स से हुआ, लेट्स से, लेट्स से ये है पुत्र investor who is giving the funds to the company and this is the company. तो इन्वेस्टर की तरफ से फंड्स आ रहे हैं कंपनी को, कंपनी बदले में यहां से क्या ट्रेवल हुआ, फंड्स ट्रेवल हुए from investor to company. Company बदले में इन्वेस्टर को क्या देगी, कुछ रिटर्न देगी। कंपनी बदले में इन्वेस्टर को कुछ दे रही है। जब कंपनी ने इन्वेस्टर को दिया, इन्वेस्टर के माध्यम से सोचूं तो ये क्या है, इन्वेस्टर कहेगा मुझे रिटर्न आ गई। कंपनी क्या कहेगी, मेरी cost इनकर हो गई। हम जब भी अपना सब्जेक्ट पढ़ते हैं इन्वेस्टर व्यू पॉइंट से नहीं पढ़ रहे, हम कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं। पूरे सब्जेक्ट में कहीं कहीं पर ऐसी सिचुएशन आएगी जब हमें इन्वेस्टर व्यू पॉइंट से कुछ ना कुछ पढ़ना होगा। वहां पर मैं बड़े ही स्पेसिफिकली आपको बोलूंगा कि भाई ये वाला टॉपिक ना इन्वेस्टर के व्यू पॉइंट से पढ़ना है। अदरवाइज पूरा सब्जेक्ट ऑर्गेनाइजेशन के व्यू पॉइंट से है, मतलब कंपनी के। तो हमने चैप्टर का नाम बोला cost of capital, because company के लिए ये क्या है, cost है, जबकि इन्वेस्टर के लिए क्या चीज है, रिटर्न है। इसलिए कई बार हो सकता है आप मेरे मुंह से वर्ड सुनोगे रिटर्न, कई बार सुनोगे cost, तो उसका मतलब Cost of Capital की ही बात कर रहे हैं। मैंने यहां पर ये चीज क्यों जरूरी समझी बतानी, कई बच्चों के माइंड में डाउट आ सकता है। हम बोलते हैं हाई रिस्क हाई रिटर्न, बच्चे बोलेंगे sir high risk high return, तो आप यहां पर ये cost वर्ड क्यों लिख रहे हो, यहां पर रिटर्न लिखो ना, तो रिटर्न वेरीज। तो return is as good as the cost, सिर्फ ये नाम डिफरेंट क्यों है, क्योंकि कंपनी जो दे रही है उसके लिए क्या है, cost है, और जो इन्वेस्टर को मिल रहा है वो रिटर्न है। जैसे आप शॉप पर जाते हो, आपने कहा भैया ये लो सौ रुपए, मेरे को एक पेप्सोडेंट दे दो, तो आपके लिए वो क्या है, cost है, लेकिन शॉपकीपर के लिए वो क्या है, इनकम है उसकी। समझ रहे हैं? तो सेम ही चीज may stand different for the two different parties. तो जब हम कह रहे हैं हाई रिस्क हाई रिटर्न, तो रिटर्न किसके व्यू पॉइंट से, इन्वेस्टर के, और हाई रिस्क हाई cost में कह सकता हूं किसके व्यू पॉइंट से, सेम टू सेम कंपनी के व्यू पॉइंट से, ठीक है ना।
तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, तो ऐसी बच्चों वाली बात थी। आगे आएंगे, मेन चीज लिख रहे हैं यहां पर, एक हम डायग्राम के जरिए जो है चीजों को दर्शाएंगे, डायग्राम के जरिए चीजों को दर्शाएंगे। ये लीजिए, तो यहां पर लिखते हैं cost of capital. When we say capital, capital को हम तीन भाग में यहां पर बांट रहे हैं। One is the share capital, मैंने कहा था long term source of finance होते हैं सारे, तो शेयर कैपिटल हो गया, रिटेन्ड अर्निंग या फिर आप इसे बोल सकते हैं रिजर्व्स एंड सरप्लस हो गया, और तीसरा हो गया डेट। शेयर कैपिटल के अंतर्गत मैं कह सकता हूं भाई इक्विटी शेयर कैपिटल है और प्रेफरेंस है, ठीक है ना। और डेट के अंदर चाहे आप बोलो डिबेंचर, चाहे आप बोलो लोन, चाहे आप बोलो बॉन्ड, बात एक है, फीचर सबकी एक है, because you have to pay the interest anyhow, चाहे वो डिबेंचर के नाम से है, लोन के नाम से है या बॉन्ड के नाम से है, ठीक है ना। ये तो हो गई कैपिटल की बात। अब सवाल उठा इस कैपिटल पर आपको cost कितनी इनकर करनी होती है, इक्विटी के ऊपर आप क्या देते हैं, मतलब अगर आप ऐसा कंपनी है तो सोचकर बताइए इक्विटी के लिए आप क्या देते हैं। सर डिविडेंड देते हैं सर, बिल्कुल सही। प्रेफरेंस के लिए क्या देते हैं? डिविडेंड देते हैं सर। बड़ा फर्क क्या हुआ? इक्विटी के केस में जो डिविडेंड देते हैं वो होता है वेरिएबल डिविडेंड, मतलब इस साल अगर दिया मैंने पांच रुपए प्रति शेयर, तो ऐसा आवश्यक नहीं है, ऐसा जरूरी नहीं है कि अगले साल भी पांच रुपए हो सकता है अगले साल तीन दे दूं, सात दे दूं, मतलब जो डिविडेंड है that keeps on varying, जबकि प्रेफरेंस के केस में डिविडेंड रिमेन्स फिक्स। तो आइए लिखते हैं, इक्विटी पर आप क्या देते हैं? डिविडेंड देते हैं, और ये डिविडेंड कैसा होता है? वेरिएबल। प्रेफरेंस के केस में क्या देते हैं? डिविडेंड देते हैं, लेकिन ये डिविडेंड कैसा होता है? This dividend is fixed. तो ये चीज ध्यान में हमें रखनी है। रिजर्व सरप्लस को दो मिनट के लिए छोड़ देंगे, बात कर रहे हैं डिबेंचर लोन बॉन्ड की। तो डिबेंचर लोन बॉन्ड तीनों के केस में ही, तीनों के ही केस में you need to pay the interest as the cost, you need to pay the interest as the cost. तो जब हम कह रहे हैं अपना heading cost of capital, cost of capital में सबसे पहले हमने कैपिटल की कैटेगरीज मार्क कर ली कि भाई कैपिटल को हम तीन भाग में बांटेंगे, share capital, reserve surplus, debenture, debt. Share capital के अंदर इक्विटी प्रेफरेंस आ गया, डेट के अंदर किसी भी नाम से डिबेंचर है, लोन है, बॉन्ड है, व्हाटएवर इट इज, और बाकी रह गया रिजर्व एंड सरप्लस। अब सवाल उठा कि रिजर्व एंड सरप्लस की cost होती है? सर नहीं होती सर, क्योंकि ये पैसा तो हमारा ही है सर, इसकी cost नहीं होती सर, नहीं होती सर, नहीं होती सर। लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि रिजर्व्स एंड सरप्लस की भी cost होती है, बेहद इंपॉर्टेंट है। हालांकि ये पॉइंट वैसे इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ सिलेबस का हिस्सा है, तुम डेफिनेटली इसे भी डील करेंगे।
लेकिन पहले हम डेट की बात करेंगे, फिर प्रेफरेंस की, फिर इक्विटी की, लास्ट में जाकर रिजर्व एंड सरप्लस यानी कि रिटेन्ड अर्निंग की बात की जाएगी। लेकिन फिर भी मैं फॉर द टाइमिंग आपको डेफिनेटली बता दूंगा कि cost होती क्यों है, होती कहां से है। अगर हम याद करें, हमने कभी ना कभी इकोनॉमिक्स पढ़ी है, तो वहां पर दो टाइप की cost होती है, explicit cost, implicit cost. Explicit cost का मतलब होता है जहां पर the outflow of money occurs, जहां पर आप पैसा दूसरों को देते हैं। क्यों पैसा पैसा करती है, क्यों पैसे पे तो मरती है, वो वाला पैसे की बात कर रहे हैं। इक्विटी वाला कैपिटल, साल खत्म हुआ, आपने कहा डिविडेंड मिलेगा, वो आ गए, आपने उनको पैसे दे दिए, कैसे? चेक की फॉर्म में। प्रेफरेंस वाले डिविडेंड दे दिया, डिबेंचर आया, लोन आया, बॉन्ड आया, आपने पैसा दे दिया इंटरेस्ट की फॉर्म में सबको। एक्चुअल में outflow of money occurred from the organisation to the party, तो ये कैसी cost है? Explicit cost. लेकिन रिजर्व एंड सरप्लस के केस में ऐसा नहीं होता। मान लीजिए कंपनी के पास अपने एक करोड़ रुपए पड़े हैं फंड्स में, जिसमें से उन्होंने चालीस लाख रुपए इन्वेस्ट कर लिए। सवाल खड़ा हुआ, क्या ईयर एंड पर वो उस चालीस लाख रुपए के ऊपर एक्चुअल में किसी को पैसा दे रहे हैं? आंसर इज नो, क्योंकि ये पैसा तो खुद का ही था यार। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि इन फंड्स की cost नहीं है। These funds have the cost, लेकिन इंप्लिसिट cost. कैसे समझते हैं आइए। मान लीजिए कंपनी ने ये जो एक करोड़ रुपए में से चालीस लाख रुपए अपने यहां यूज किए, अगर ये अपने बिजनेस में यूज ना करके कहीं और इन्वेस्ट कर देते तो इन्हें कुछ रिटर्न आती जो कि नहीं आ पाई। वापस से, अगर इस एक करोड़ रुपए में से चालीस लाख रुपए जो आपने अपने लिए यूज किए, अगर आप खुद के लिए यूज ना करते कहीं और इन्वेस्ट कर देते तो आपको कुछ रिटर्न आती जो कि नहीं आ पाई, यानी कि आप जो कमा सकते थे आपने वो नहीं कमाया। It is as good as the cost. या फिर एक और तरह से समझ सकते हैं, अगर इस चालीस लाख रुपए को मैं अपने रिटेन्ड अर्निंग्स में से यूज ना करते हुए कहीं और से लेता, इक्विटी से, प्रेफरेंस से, डेट से, कहीं से भी, तब भी तो मैं cost देता। मतलब these funds have got the cost. फर्क सिर्फ इतना है कि इसके लिए हमें एक्चुअल में पैसा किसी को नहीं देना, that's why these are having the implicit cost. तो अब नेचर भी लिख लेते हैं, नेचर ऑफ cost लिख लेंगे। नेचर इस केस में है एक्सप्लिसिट cost और इधर भी क्या है, एक्सप्लिसिट cost. लेकिन जो यहां बीच में है रिजर्व एंड सरप्लस, इसके लिए जो cost है वो है इंप्लिसिट cost. ठीक है ना। I hope this is absolutely clear. इसमें किसी प्रकार की टेंशन, दुविधा, दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ेंगे, साथ साथ नोट करते रहेंगे जब मैं कहूंगा। तो ये वाला एक हमारा चित्र हो गया जी Cost of Capital का। आगे बढ़ रहे हैं, मैंने रिस्क रिटर्न टाइप की एक बात की थी, उसके बारे में बात करेंगे little bit. Debt, preference share capital और इक्विटी शेयर कैपिटल, ठीक है ना। अब ये शॉर्ट फॉर्म्स हमारे पूरे सब्जेक्ट में यूज होंगे तो इनको याद ही रखेंगे। ESC equity share capital, PSC preference share capital और डेट बोले तो debt, debenture, loan, bond etcetera, ठीक है। तो यहां पर बेसिस लिखते हैं, रिटर्न फॉर इन्वेस्टर। डेट के केस में रिटर्न क्या मिलेगी? इंटरेस्ट। डेट के केस में क्या रिटर्न मिलेगा? इंटरेस्ट। प्रेफरेंस के केस में क्या मिलेगा? डिविडेंड। और इक्विटी के केस में भी क्या मिलेगा? डिविडेंड। सर ये तो अभी पढ़ा, बिल्कुल पढ़ा, लेकिन वापस से लिख रहे हैं, कुछ पर्पस है, कुछ रीजन है बताना आपको। पक्का मिलेगा, पक्का मिलेगा, क्वेश्चन मार्क। ये जो हमने रिटर्न लिखी डेट वाले को इंटरेस्ट मिलेगा, क्या पक्का मिलेगा? जी हाँ, पक्का मिलेगा। प्रेफरेंस वाले को जो डिविडेंड है क्या पक्का मिलेगा? पक्का मिलेगा। क्या इक्विटी वाले को जो डिविडेंड है वो पक्का मिलेगा? जी नहीं, वो पक्का नहीं है, वो वेरिएबल है। कंपनी के पास प्रॉफिट हुए, मन किया तो दे देंगे, लॉस हुआ फिर तो दे ही नहीं सकते, और प्रॉफिट होने के बाद भी डिपेंड करता है आप देना चाहते हैं नहीं देना चाहते हैं। तो इक्विटी वाले में पक्का नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद ये हमने कह दिया क्या पक्का मिलेगा। अच्छा, इसमें क्या करते हैं, दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, पक्का मिलेगा में इसको भी क्रॉस कर देते हैं, हो सकता है कंपनी को लॉस हो गया तो प्रेफरेंस वाले पे भी डिविडेंड नहीं मिलेगा, ठीक है ना। तीसरा बेसिस बनाते हैं, क्या फिक्स्ड रिटर्न है? क्या फिक्स रिटर्न है? डेट के केस में ये तो पक्का है कि इंटरेस्ट मिलकर रहेगा क्योंकि वो पी एंड एल की आइटम, इट्स अ चार्ज, आपका लॉस है या प्रॉफिट है मैटर नहीं करता, आपको देना पड़ेगा। अगला सवाल है क्या फिक्स रिटर्न है, मतलब अगर दस परसेंट है तो क्या दस परसेंट ही मिलेगा? आहो। क्या डिविडेंड प्रेफरेंस के केस में फिक्स डिविडेंड मिलेगा? जी हाँ, अगर प्रॉफिट हुए तो फिक्स है। लेकिन इक्विटी के केस में क्या फिक्स रिटर्न है? जी नहीं। पहले तो सवाल है क्या पक्का मिलेगा? नहीं। अगर मान लो मिलने का चांस हो गया, कंपनी कहती है हाँ प्रॉफिट है हम देंगे, तो क्या हर साल सेम मिलेगा? प्रेफरेंस के केस में सेम मिलता है, इक्विटी के केस में सेम नहीं मिलता। अब ये बताओ सोचकर कि जो रिस्क है, अब ये बताओ सोचकर कि जो रिस्क है वो सबसे ज्यादा किसमें है। अगर आप अपने आप को एज एन इन्वेस्टर सोचते हो तो आप डेट होल्डर बनना चाहोगे, प्रेफरेंस होल्डर या equity holder? Sir debt holder बनने में सबसे ज्यादा फायदा है क्योंकि एक तो हर साल मिलेगा, पक्का ही मिलेगा, और दूसरा फिक्स मिलेगा, तो हमें डरने की आवश्यकता नहीं है। मतलब ये सबसे कम रिस्की है, सीधी सी बात करें सबसे कम रिस्क है। लेकिन इक्विटी के केस में अगर आप इक्विटी होल्डर बन गए, पहली बात तो पक्का है ही नहीं मिलेगा कि मिलेगा, और अगर मिला तो फिक्स नहीं है कि कितना मिलेगा, रिटर्न फिक्स नहीं है। मतलब सबसे ज्यादा रिस्की कौन है? The risk is maximum in case of Equity share capital. उससे कम रिस्क किसमें है? प्रेफरेंस वाले में है, तो हम इसको लिख देते हैं जी मॉडरेट, मॉडरेट रिस्क। और सबसे कम रिस्क किसमें है? डेट के केस में है। उम्मीद करते हैं ये वाला पॉइंट भी पूर्ण तरीके से क्लियर होगा। रीजन क्या है इस पॉइंट को पढ़ने का, मैं चाहता तो छुड़वा भी सकता था, लेकिन हमने यहां पर पढ़ा risk varies as per the risk, cost varies as per the risk attached to a particular source. तो जब इसका रिस्क इक्विटी का सबसे ज्यादा है तो इसकी जो रिटर्न है, रिटर्न वर्ड किसके व्यू पॉइंट से? इन्वेस्टर के, और कॉस्ट वर्ड कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज्यादा cost भी इसी की होगी। The highest cost will be of the equity share capital, right? क्योंकि सबसे ज्यादा रिस्क है तो उनकी एक्सपेक्टेशन भी उतनी ही ज्यादा होती है और आपको कंपनी को उतनी ही ज्यादा cost इनकर करनी पड़ेगी, या फिर ऐसे कह लो इक्विटी होल्डर ने हाई रिस्क लिया तो he will expect high return from the organisation. Again the moderate shall be in the case of preference share capital and the least cost shall be in case of debt holders. ठीक है ना? तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया समझने के लिए। एग्जाम में कोई पूछने नहीं वाला आपसे, लेकिन हाँ ये जनरल नॉलेज इस सब्जेक्ट के लिए बड़ी जरूरी है। ओके, कई बार हो सकता है किसी क्वेश्चन में कमेंट आ जाए लिखने के लिए, तो डायरेक्टली ना से, लेकिन ये चीज आपको इनडायरेक्टली बहुत हेल्प करेगी जो अभी अभी हमने लिखी है। दूसरी चीज हमने कहा था, जब मैंने आपको ये फाइनेंसिंग डिसीजन की चीज यहां पर बताई, जब हम बैलेंस शीट से पढ़ रहे थे, मैंने कहा कि भैया हम बात कर रहे हैं सबसे पहले फाइनेंसिंग डिसीजन की कि पैसा कहां से आया। और अभी अभी हमने अपना चैप्टर वन स्टार्ट किया Cost of Capital, जहां पर हमने इस बात को जाना कि अगर आप फाइनेंसिंग लेते हो किसी भी सोर्स से तो you need to incur certain cost. हर साल की आपकी कुछ ना कुछ cost होने वाली है, आप किसी भी सोर्स से पैसा लो, और then you have to make sure कि आप इन्वेस्टमेंट अपनी ऐसी जगह पर करो सो that आप मिनिमम उतना तो कमा लो जितना आपको दूसरों को देना है। यार एक बिजनेसमैन क्या करता है, आपने एक बिजनेस स्टार्ट कर दिया, आपके हर साल के खर्चे पांच लाख हो रहे हैं लेट्स से, तो आप मिनिमम पांच लाख तो कमाने चाहोगे कि भाई चाहे मेरी पॉकेट में कुछ आए ना आए, लेकिन जो बाहर वालों का पैसा देना एटलीस्ट मैं उतना पैसा तो दे सकूं। तो Cost of Capital का एक इंपॉर्टेंट डेफिनेशन हमारे सामने आता है जो कि हम यहां पर लिख लेते हैं। लिखेंगे मेरे संग संग, Cost of Capital represents, cost of capital represents the minimum required rate of return. Cost of capital represents the minimum required rate of return.
To be earned, to be earned so as to at least, so as to at least meet the cost of, so as to at least meet the cost of various sources of finance. आराम से लिखेंगे, मैं वापस से एक बार डिक्टेट कर देता हूं। Cost of capital represents the minimum required rate of return to be earned, कि कम से कम इतना तो कमाना ही है, काहे? So as to at least meet the cost of various sources of finance, कि भाई जो sources of finance है उनको जो पैसा देना है एटलीस्ट उसका खर्चा तो मीट हो जाए। और कितनी इंपॉर्टेंट चीज है, जब हम अपने कैपिटल बजटिंग चैप्टर पर जाते हैं, इन्वेस्टिंग डिसीजन पर जाते हैं, वहां पर Cost of Capital का एक अहम योगदान होता है। रीजन बीइंग, हम कोई भी प्रोजेक्ट जिसको इवेल्युएट कर रहे हैं कि क्या हम इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करें या ना करें, तो वहां पर हम अपने Cost of Capital को हमेशा ध्यान में रखते हैं। अगर मान लो मेरा Cost of Capital है 12% या 13% फॉर एग्जाम्पल ओवरऑल सभी का मिलाकर, तो मैं ऐसे ही प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहूंगा जहां से मिनिमम 13% की रिटर्न तो आए। अगर मेरी ओवरऑल cost है बिजनेस की 13% और मेरा प्रोजेक्ट कमा कर देगा 11%, तो ऑब्वियसली वहां पर आपको लॉस होगा। You should not take up that project. तो जो Cost of Capital का रेट है, इसके बड़े सारे नाम है, इसको हर्डल रेट, डिस्काउंटिंग रेट वगैरह वगैरह भी कहा जाता है। तो ये रेट हमारा कैपिटल बजटिंग चैप्टर में भी बहुत काम का आता है, लेकिन वहां पर सिर्फ हमें गिवन होता है कि जी आपका Cost of Capital इतना परसेंट हैगा है, बताओ आप ये प्रोजेक्ट में एक्सेप्ट करिए या ना करिए। लेकिन वो रेट निकलता कैसे है, वो रेट हम इस चैप्टर में सीख रहे हैं, वो रेट इस चैप्टर में सीख रहे हैं, ठीक है ना। आइए तो इस चैप्टर की बाउंड्री सेट कर रहे हैं, Cost of Capital चैप्टर की बाउंड्री, Cost of Capital. इस चैप्टर के अंतर्गत मैं आपको क्या-क्या पढ़ाने वाला हूं और किस अंदाज से पढ़ाने वाला हूं, किस हायरार्की में पढ़ाने वाला हूं। सबसे पहला इसमें बेटा कॉन्सेप्ट आएगा हमारा Cost of डेट, देन आएगा cost of preference share capital, फिर बेटा cost of equity share capital, then cost of reserves and surplus. तो जितने भी आपके सोर्स ऑफ फाइनेंस है, सबसे पहले हम हर एक का इंडिविजुअली cost निकालना सीखेंगे, डेट का cost, प्रेफरेंस का, इक्विटी का, रिजर्व सरप्लस का। लेकिन उसके बाद सुनिएगा ध्यान से, उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण बात आती है कौन सी? मान लीजिए आपके क्लास ट्वेल्थ में नंबर थे, मैथ में हंड्रेड में से हंड्रेड, बाकी सब में सेवेंटी से कम थे, हर एक में सेवेंटी से कम। मैंने पूछा बेटा आपके क्लास ट्वेल्थ में कितने परसेंट थे? सर सौ परसेंट आए थे मैथ में। बेटा जब कोई पूछता तो ऐसे नहीं बताते, आपको ओवरऑल बताना होता है, फिर आपको कि ठीक है सर ओवरऑल मेरे सेवेंटी सेवन परसेंट थे। लेकिन उसी प्रकार से आप जब इन्वेस्टिंग डिसीजन चैप्टर में गए, आपने कहा कि ये प्रोजेक्ट मुझे दे रहा है पंद्रह परसेंट की रिटर्न। फॉर एग्जांपल कोई ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि पंद्रह परसेंट की रिटर्न दे रहा है, अब आपको ऑब्वियसली उसको कंपेयर किससे करना है? Cost of Capital से। आप कहते जब कंपेयर करने लगे डेट की cost है टेन परसेंट, प्रेफरेंस की थर्टीन, इक्विटी की सेवनटीन, तो मैं ये प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करूं या ना करूं? डेट की तो कम है, प्रेफरेंस की कम है, लेकिन इक्विटी की तो पंद्रह से ज्यादा है। प्रोजेक्ट से रिटर्न आ रहा है पंद्रह और जा कैसे रहे? डेट पे दस, प्रेफरेंस पे तेरह और इक्विटी पे सत्रह। ये क्या बात हुई यार? हमें ओवरऑल cost चाहिए, हमें अलग-अलग सोर्स की नहीं चाहिए। That's why it is very important that we have to find out the cost of overall capital, या फिर मैं ऐसे कह दूं ओवरऑल Cost of Capital. इसको weighted average Cost of Capital भी कहा जाता है। सो लास्ट वाला जो है बेसिकली पहले चार अलग-अलग सीखेंगे तभी हम लास्ट वाले ओवरऑल Cost of Capital तक पहुंच पाएंगे। इनको क्या क्या कहा जाता है, इसको cost ऑफ डेट को हम सिंबल से डिनोट करते हैं केडी, के के चरणों में डी, प्रेफरेंस के लिए केपी, इक्विटी के लिए केई, रिजर्व सरप्लस के लिए यूज होता है केआरई, मतलब cost ऑफ रिटेन्ड अर्निंग, और ओवरऑल Cost of Capital के बेटा यूज होता है cost ऑफ के ओ, यानी कि ओवरऑल Cost of Capital, के के पैरों में ओ। तो ये सिंबल जो है एक्सेप्टेड सिंबल है, आप एग्जाम में भी इनको यूज कर सकते हैं डेफिनेटली, ठीक है ना, इनको यूज करना ही है। तो ये हमारे चैप्टर की बाउंड्री हो गई। Cost of Capital का मतलब सीख लिया। अभी तक क्या चल रहा था? बेसिक्स चल रहा है। याद रखें कॉन्सेप्ट वन आपने अपने रजिस्टर में लिखा हुआ है, कॉन्सेप्ट वन बेसिक्स। अब हम कॉन्सेप्ट टू पर आएंगे जहां पर हम अपना cost ऑफ डेट पढ़ना स्टार्ट करेंगे। Cost ऑफ डेट से संबंधित कई सारे कॉन्सेप्ट्स होंगे हमारे पास, जिस जिस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है वो सब टाइप कवर करेंगे, फिर उन कॉन्सेप्ट के साथ प्रेफरेंस पर आएंगे, फिर इक्विटी, और इस प्रकार से चैप्टर के अंत तक पुत्र चलेंगे, ठीक है ना। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारे हैं कॉन्सेप्ट नंबर दो पर। लिख लेंगे पुत्र मेरे संग, concept number two, cost of debt irredeemable. Sir ये क्या है बेटा? सब बताएंगे, धैर्य रखो, पेशेंस रखो, सब करेंगे, छोड़ेंगे कुछ नहीं। अब आप हमारी शरण में आ गए हैं, आप अव्वल दर्जे से पास होकर ही आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। क्या लिख दिया हमने? Cost of debt irredeemable.
क्या मतलब है? सबसे पहले तो डेट का मतलब समझते हैं, डेट का मतलब क्या होता है। डेट वो पैसा है जो कि कंपनी ने, ऑर्गेनाइजेशन ने किसी और पर्सन से लिया और आपको हर साल एक पेमेंट करते जाना है in the form of interest, right. पहले तो डेट का मतलब सीखते हैं इररिडीमेबल पर, उसके बाद जाएँगे। आइए लिखते हैं, debt represents the use of money, debt represents the use of money, comma, for which, for which a fixed payment, for which a fixed payment in the form of interest, for which a fixed payment in the form of interest is to be made by the borrower, is to be made by the borrower to lender. Debt represents the use of money. कौन सी money? For which a fixed payment in the form of interest. Interest की फॉर्म में एक फिक्स पेमेंट करेगा कौन? बोरोवर। बोरोवर कौन है? जिसने उधार लिया। किसको करेगा? लेंडर को। लेंडर कौन है? जिसने उधार दिया है, right. So what are we saying? हम कह रहे हैं ये लीजिए, ये है आज की डेट, ये है आज, ये है जीरो ईयर, ये है सॉरी, ये है फर्स्ट ईयर, ये है सेकंड ईयर, ये है third year, up to nth year. आपने आज की डेट में क्या क्या पैसा ले लिया? मैं क्या कहता हूं, आज की डेट में आपने क्या किया, डिबेंचर इशू कर दिए, डिबेंचर इशूड। आपने आज की डेट में डिबेंचर इशू कर दिए, हर साल आपको क्या देना है, you have to make the payment of interest. I means interest, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं। जब तक ये डिबेंचर आपके साथ चलेगा, you have to pay the interest for all such years. हर साल आपको क्या करना है, इंटरेस्ट तो देना ही पड़ेगा, राइट। दूसरी चीज, अब आते हैं हम अपने टॉपिक पर, जो क्या लिखा, cost of debt irredeemable. Irredeemable का मतलब है कि आप ये डिबेंचर को नॉर्मल में रिडीम नहीं करोगे। रिडेम्पशन का मतलब होता है जो पैसा आपने लिया उसको वापस कर देना after a certain period of time. लेकिन हमने क्या बोला, डिबेंचर इररिडीमेबल है, रिडीम ही नहीं होगा, यानी कि इसको सिर्फ एक ही चीज का पैसा जाएगा, दैट इज इंटरेस्ट ओनली। इसके लिए जो हमारा एन है, जो ये एन है, क्योंकि हमारा इररिडीमेबल है, तो इसका एन जो है इट इज नॉट डिफाइंड कि कब रिडीम होगा हमें नहीं पता, या फिर ऐसे करो कि रिडीम ही नहीं होगा in the normal parlance. Should be absolutely clear. धीरे धीरे करके हर एक पॉइंट को टच अपॉन करेंगे, यानी कि the only expense in the case of irredeemable debt is interest. मैं लिख लेता हूं यहां पर एक line, the only expenditure.
In case of <coughs> irredeemable debt is of interest. Irredeemable के केस में हम सिर्फ एक ही खर्चा कर रहे हैं बेसिकली, किस नाम से? इंटरेस्ट से। इसका मतलब हो गया सर जो हम इंटरेस्ट दे रहे हैं वो हमारी cost हो गई। नहीं, रुकिए अभी। इंटरेस्ट जो है it's a tax deductible expenditure, so whenever we take into account the expense on account of interest we have to consider the tax saving. Sir ये तो सर समझ नहीं आया सर, ऊपर से निकल गया। पुत्र ठहर जा, एनएवी की छेती है, मैं एग्जांपल ना समझाने लग गए हैं। रुकिए जी, तो हम यहाँ पर एक एग्जांपल बनाते हैं। एग्जाम्पल किस चीज का बना रहे हैं? नेट cost ऑफ इंटरेस्ट का एग्जाम्पल बन रहे हैं किस चीज के लिए? Net cost of interest, net cost of interest के लिए। So there is this one P and L account and there is this another P and L account. ठीक है, तो पहले वाला केस करते हैं, आराम से आइए। हमने कहा पहले पी एंड एल में there is a GP, there is a GP of 1000, business के खर्चे मान लेते हैं 200, टू एक्सपेंसेस पुत्र 200, मतलब 800 रुपए का प्रॉफिट बच गया। लेकिन मैं साथ में कह रहा हूं टैक्स कितना है 40%, तो टू टैक्स आपका कितना प्रॉफिट बच रहा है 800, 800 का 40%, टैक्स रेट कितना है 40%, तो ये कितना आ गया टैक्स 320 रुपीज, और बैलेंसिंग फिगर आ गई आपकी नेट प्रॉफिट, टू नेट प्रॉफिट कितना आ गया जी 480 रुपी। एक सिचुएशन थोड़ा सा डिफरेंट करते हैं, बाय जीपी 1000, एक्सपेंसेस अब भी सेम ही है 200, लेकिन इस वाले पी एंड एल में हमने क्या किया, डिबेंचर इशू कर दिए जिसके ऊपर इंटरेस्ट आया 100 रुपए का, टू इंटरेस्ट 100 रुपी, एक नया खर्चा आपका आ गया। फिर से टैक्स आएगा आपका 1000 रुपए का क्रेडिट साइड पर जीपी है जिसमें से आपने 300 रुपए के खर्चे माइनस के 200 का एक्सपेंस 100 का इंटरेस्ट, तो कितना रह गया प्रॉफिट 700, तो 700 रुपए का बेटा 40% ये आ गया 280। तो आपका जो नेट प्रॉफिट है वो कितना बचा, टू नेट प्रॉफिट अगर मैं देखूं तो 1000 रुपए में से 200, 300, 200, 500, 580 गई तो ये रह गया 420। ध्यान से देखिए, अभी डिटेल में इसकी बातचीत चल रही है, कुछ समय इसके ऊपर लगेगा। अगर आप इन दोनों कंपेयर करें, मेरा यहाँ पर प्रॉफिट कितना था 480, यहाँ पर मैंने एक नया खर्चा डाला किस नाम से, इंटरेस्ट के नाम से। यहाँ पर मैंने एक नया खर्चा डाला किस नाम से, इंटरेस्ट के नाम से। तो after taking this 100 into account my profit should have reduced by 100। 480 से सीधा हो जाना चाहिए 380, लेकिन जब यहाँ पर देखा तो मेरा प्रॉफिट 380 नहीं हुआ, मेरा प्रॉफिट तो पहुँचा है 420 पर। यानी कि जो रिडक्शन इन प्रॉफिट आया वो इक्वल टू इंटरेस्ट नहीं आया। सुनिए आराम से, लिखकर भी बताऊँगा और कुछ, पहले सुनिए सिर्फ। यहाँ पर दिख रहा है कि यार मेरा cost कितना है, 100 रुपए, लेकिन अगर ये सच में 100 रुपए cost है तो यहाँ पर रिडक्शन इन प्रॉफिट भी तो 100 होना चाहिए था, जबकि रिडक्शन इन प्रॉफिट कितना हुआ है, सिर्फ 60 रुपए। यानी कि जो देखने से लग रहा है प्राइमा फेसी कि 100 रुपीज दी cost, पूरी 100 रुपए cost नहीं है, क्योंकि मेरा प्रॉफिट सिर्फ 60 रुपए से कम हुआ, तो नेट cost 60 है। मतलब जो इंटरेस्ट 100 रुपए दिख रहा है वो पूरा इंटरेस्ट cost नहीं है, उसमें कुछ ना कुछ तो सेविंग हुई है। और कितने की सेविंग है, अगर यहाँ पर देखो मैंने 100 का खर्चा डेबिट किया लेकिन मेरा प्रॉफिट 60 से कम हुआ, मतलब 40 की मुझे सेविंग हो गई उस खर्चे के कारण। ठीक है ना, समझते हैं आइए। Net cost is equal to, net cost is equal to gross cost minus saving. हमारा जो ग्रॉस cost है कितने रुपए है, 100 रुपए। ये एग्जाम पर्पस के लिए नहीं है, सिर्फ आपको समझाने के लिए। माइनस सेविंग, आपकी सेविंग कितने रुपए की, 40 रुपए की, तभी तो नेट cost 60 आई। और डीप डाउन करूँ तो 100 माइनस ये सेविंग 40 रुपए कैसे आई, अगर आप ध्यान दें आपका जो टैक्स का परसेंटेज है that was 40%, तो आपका जो अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट है 100 रुपए, उसके ऊपर जब मैं 40% करता हूं तो ये 40 की सेविंग आती है। 100 माइनस, मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं, 100 माइनस 100 इंटू पॉइंट फोर जीरो, एक ही बात है। अगर मैं यहाँ से 100 को कॉमन ले लेता हूँ तो ये बच गया 1 माइनस पॉइंट फोर जीरो। 100 को कॉमन ले लिया तो 100 के बाद रह गया 1 माइनस पॉइंट फोर। और अब अगर इसका मैं फॉर्मूला बनाने जाऊँ तो 100 क्या है, 100 वाज माई इंटरेस्ट और 40 क्या था, point four zero, it was my tax rate. So ये आपका होता है net cost of interest. Formula रटवाया नहीं है मैंने, आपको पूरा लॉजिक के साथ समझाया। रीजन यही, सो that हमें ऐसा ना लगे कि यार ये इंटरेस्ट का 1 माइनस टैक्स रेट क्यों आ रहा है। तो जब भी हमें इंटरेस्ट के कारण cost देखनी है कंपनी को कितनी पड़ रही है, तो हमेशा हमारी कुछ ना कुछ सेविंग होगी। तो कंपनी जब डेट के थ्रू पैसा लेती है उनकी इफेक्टिव cost कम पड़ती है। रीजन बीइंग क्योंकि जो खर्चा है वो पी एंड एल में डेबिट हो गया, और पी एंड एल में किसी भी खर्चे के डेबिट होने का मतलब होता है कोई भी खर्चा हो कि वहाँ पर टैक्स सेविंग मिलेगी। अब जरा ये सोचो, क्या प्रेफरेंस या इक्विटी का जो डिविडेंड है क्या वो भी पी एंड एल में जाता है? The answer is no.
That's why the company's cost on the preference and equity is much more as compared to debt. क्योंकि डेट के केस में तो आपका जो इंटरेस्ट है पी एंड एल में डेबिट हो गया, जिसके कारण आपको वहां पर टैक्स सेविंग हो गई, तो आपकी इफेक्टिव cost कम पड़ी। अगर मैं कह रहा हूं कि मैंने बैंक से 10% पर लोन उठाया, 10% पर लोन उठाया, तो पूरी 10 की cost नहीं है। अगर मान लो मेरा 40% टैक्स रेट है तो 10 में से 40% निकाल तो सिर्फ 6% ही मेरी इफेक्टिव cost हो गई। वहीं अगर मैं ये कहता हूं कि मैंने प्रेफरेंस से पैसा उठाया और 12% की रिटर्न है, तो वहां पर वो 12 से कम नहीं है, ज्यादा चाहे जरूर हो जाए लेकिन रहेगा वो 12 ही। 12 से कम नहीं हो सकता, 12 से ज्यादा जरूर हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन उस सिनेरियो में इंडिया में रूल्स एक्सेट्रा क्या चल रहे हैं, आपका डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स एक्सेट्रा, इसको सीडीटी भी बोलते हैं कि जब कंपनी डिविडेंड देगी तो साथ में सीडीटी वगैरह भी देना होता है। हमारे एफएम में वो कॉन्सेप्ट एंटर नहीं करता, इसलिए उसकी डिटेल में बातचीत करने की हमें आवश्यकता नहीं है। लेकिन मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि वहां पर अगर 12% है तो 12 तो मिनिमम है ही, 12 से कम नहीं। लेकिन डेट के केस में ऐसा नहीं, जितना दिख रहा है उससे कम की cost पड़ती है because it is debited in the P and L account. ठीक है ना, लिखेंगे आइए। सो, अभी हमने कॉन्सेप्ट नंबर 2 चालू किया, cost ऑफ डेट इररिडीमेबल, समझ लिया सारा। Now we are ready to write down the formula for KD. So KD is equal to, formula लिख रहे हैं, I into one minus T upon NP into hundred. सिर्फ लिखिए फॉर्मूला, इसका डिटेल जो है अभी लिखेंगे। I into one minus T upon NP into hundred. Sir ये कैसे बना? बड़ा ही सिंपल सा एक फॉर्मूला याद रखो, जेनेरिक फॉर्मूला यहां पर लिख देता हूं। किसी भी चीज की cost निकालनी हो तो जेनेरिक फॉर्मूला क्या है कि आपको उसका cost कितना पड़ रहा है डिवाइड बाय आपको लाभ क्या हुआ, लाभ मतलब पैसा कितना आया, फंड्स कितने आए, cost upon funds into hundred. ये एक जेनरिक फॉर्मूला हो गया। लाइफ में कभी भी किसी चीज की cost निकालनी पड़े तो आप कहोगे मुझे इसका नेट cost पड़ क्या रहा है डिवाइड बाय मुझे इससे फंड्स कितने आए हैं, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हम cost इजीली निकाल सकते हैं। ओके, एक एग्जाम्पल लेकर बताऊं, अगर मैं मान लीजिए मैंने 1 लाख रुपए कहीं से लिए, फंड्स आ गए 1 लाख, और उस बंदे ने मेरे को बोला कि मैं पूरे साल का 15,000 रुपया अलग से तेरे से लूंगा, तो मुझे इसके ऊपर 15,000 की cost इनकर करनी है। तो मेरा कितना हो गया फॉर्मूला के हिसाब से 15% जो मैं cost मतलब इनकर कर रहा हूं। ये बड़ा ही जेनरिक फॉर्मूला है। तो हम इस जेनरिक फॉर्मूले को जब अपने यहां पर डालें, हमारे लिए cost का मतलब क्या है, cost is I into one minus T. हमारे लिए cost क्या है, I into one minus T. अभी हमने सीखा ऊपर इंटरेस्ट को आई लिख दिया, टैक्स रेट को टी लिख दिया, डिवाइड बाय एनपी। यहां वर्ड के लिखे फंड्स, हमारे लिए वर्ड क्या है हमारे फॉर्मूला में एनपी। एनपी का मतलब भी लिखेंगे आराम से, सिर्फ सुन लीजिए। नेट प्रोसीड्स, नेट प्रोसीड्स यानी कि जब आपने डिबेंचर का इशू किया तो आपके पास एज अ कंपनी कितने रुपए आए, फ्लो कितने रुपए आपके पास के, that is called as a net proceeds. ठीक है, तो फॉर्मूला बन गया cost जो आपने इनकर किया डिवाइड बाय फंड्स, मतलब कितने पैसे आए इंटू हंड्रेड, इंटू हंड्रेड क्यों किया, सो that answer मेरा परसेंटेज में आ जाए।
ठीक है, इसको ऐसा करते हैं, इसको मैं मिनट डिफरेंट कलर से लिख रहा हूं, आप रब मत कीजिएगा, रीजन है कुछ। KD is equal to I into one minus T divide by NP into hundred. अब इन सबका नामकरण कर देते हैं कि भाई I, T, NP वगैरह का क्या-क्या मतलब होता है। ये लीजिए। सो आई का मतलब है, लिखेंगे इंटरेस्ट पर डिबेंचर ब्रैकेट में रुपी। आई का मतलब है interest per debenture in rupee. ध्यान दें, इसका मतलब इंटरेस्ट परसेंटेज नहीं है, interest per debenture in rupee. Interest कैसे आएगा और ये पर डिबेंचर क्यों लिखा? देखो, जब हम परसेंटेज में cost निकाल रहे हैं, परसेंटेज में हमने फॉर्मूला में मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड का means we are finding out the cost in percentage. आप जब परसेंटेज में करते हैं तो चाहे आप एक डिबेंचर से कर लो, चाहे सारे डिबेंचर से कर लो, the answer is going to be same. Question लिख कर रहेगा, company should five million debenture, twenty billion debenture, rupee five lakh debenture, rupee five crore debenture, irrelevant for us. हमें एक डिबेंचर से कैलकुलेशन कर लेनी है, the answer is going to be absolutely same. Sir exam में चलेगा कि बेटा ये चीज अपने ध्यान में रखो कि जो भी चीज मैं पढ़ा रहा हूं वो सब एग्जाम में चलेगी, और अगर कोई ऐसी चीज है जो एग्जाम में नहीं चलेगी वो आपको पढ़ाई नहीं जाएगी। इतना ट्रस्ट आपको रखना होगा, मेंटेन करना होगा मित्रों। आ जाइए, interest per debenture in rupee. Interest निकलेगा कैसे? इंटरेस्ट निकलता है face value per debenture multiply by interest percentage. जितनी भी फेस वैल्यू होगी उसके ऊपर इंटरेस्ट निकलेगा। सर सौ रुपए का डिबेंचर मार्केट में एक सौ दस का चल रहा है, तो इंटरेस्ट कैसे निकलेगा? फेस वैल्यू पर। फेस वैल्यू कितनी है? सौ रुपए। हमेशा फेस वैल्यू पर निकलेगा, इसकी कोई एक्सेप्शन नहीं है। और इंटरेस्ट परसेंटेज, इंटरेस्ट परसेंटेज के ब्रैकेट में लिख लेंगे also known as coupon rate. Interest percentage को कूपन रेट भी कहा जाता है। अगर एग्जाम में क्वेश्चन में लिखा आ गया कंपनी ने डिबेंचर इशू किया, कूपन रेट पंद्रह परसेंट, कूपन रेट मतलब इंटरेस्ट रेट इज फिफ्टीन परसेंट। ठीक है, तो ये हो गया इंटरेस्ट की बात। फेस वैल्यू क्वेश्चन में हमेशा आपको गिवन होगी, अगर गिवन नहीं होगी तो आपको एज्यूम करनी होगी। Normally we assume it to be hundred. ठीक, आगे लिखेंगे टी का मतलब आई हो गया, एक हमने लिखा था टी, टी का मतलब है टैक्स रेट। टी का मतलब क्या है? टैक्स रेट। थर्टी परसेंट है तो पॉइंट थ्री, फोर्टी परसेंट है तो पॉइंट फोर, फिफ्टी परसेंट है तो पॉइंट फाइव, इस प्रकार से। और ये टैक्स रेट किसका है? Very important, it is of corporate. ये cost कौन निकाल रहा है? कंपनी निकाल रही है, तो टैक्स रेट आपको उस ऑर्गेनाइजेशन का चाहिए, पर्सनल टैक्स रेट नहीं चाहिए। सर डिबेंचर होल्डर जो उसका टैक्स रेट चाहिए क्या? जी नहीं, ये cost कौन निकाल रहा है? कंपनी। डिबेंचर होल्डर का टैक्स रेट नहीं चाहिए। पूरे चैप्टर में पर्सनल टैक्स रेट होल्डर का सिर्फ एक जगह पर चाहिए होगा। जब रिटेन्ड अर्निंग की बात करेंगे वहां पर मैं बताऊंगा अलग से, अदरवाइज हमेशा ही ऑर्गेनाइजेशन का रहेगा। फिर आई बात एनपी।
एनपी क्या है? Net proceeds per debenture in rupee, net proceeds per debenture in rupee. कैसे निकलेगा? फॉर्मूला लिख लेते हैं। Face value per debenture, net proceeds per debenture का फॉर्मूला लिखेंगे पुत्र, face value per debenture plus premium on issue. हो सकता है आपने जब डिबेंचर इशू किए तो प्रीमियम पर बेचे, प्रीमियम पर इशू किए तो प्लस कर देना, अगर डिस्काउंट पर किए इशू तो डिस्काउंट माइनस हो जाएगा। प्रीमियम और डिस्काउंट की एडजस्टमेंट के बाद जो फिगर आ गई that is called as the issue price. मतलब आप इतने का इशू करने के लिए रेडी हो सकते हैं। आपका लेट से सौ रुपए की फेस वैल्यू थी, आपने कहा दस परसेंट का प्रीमियम, तो सौ प्लस दस एक सौ दस रुपए आपका इशू प्राइस हो गया। Any person who is willing to take the debenture has to shed rupee one hundred and ten out of his pocket to take your one debenture. ये हो गया जी इशू प्राइस। लेकिन हम कह रहे हैं नेट प्रोसीड, क्या कंपनी के हाथ में उतना ही है? जी नहीं, जरूरी नहीं है। लोगों से पैसे आ गए एक सौ दस रुपए के हिसाब से, लेकिन आपके पास एक सौ दस पहुँचे जरूरी नहीं है। रीजन बीइंग, जब कंपनी इशू करती है तो भैया कई सारे खर्चे तो आपका इशू cost हो जाता है। जैसे कि मान लीजिए आपने अंडरराइटर की सुविधा ली तो आपको अंडरराइटर को कमीशन देनी पड़ेगी। आप पब्लिक इशू करने वाले हो, आपने अखबार में बड़े-बड़े इश्तिहार लगवाए, एडवर्टीजमेंट दिया, उसका खर्चा हो गया। तो तरह-तरह से काफी सारे एक्सपेंस आपके हो सकते हैं जिसको कहते हैं cost ऑफ इशू। तो अगर ऐसा कुछ है उसको माइनस करेंगे, माइनस लिखेंगे जी cost ऑफ इशू, इसको फ्लोटेशन cost भी कह दिया जाता है, इशू एक्सपेंसेस के नाम से भी जाना जाता है। तो ऐसा करने पर जो वैल्यू आएगी that will be called as net proceeds per debenture, that will be called as net proceeds per debenture. Face value plus premium, discount है तो माइनस, cost ऑफ इशू भी माइनस। ये लीजिए। हो सकता है ये बात कब सही हो गई, मान लीजिए कंपनी नया डिबेंचर इशू करे तो इस तरह से निकलेगा, लेकिन कंपनी हो सकता है जो आपका एग्जिस्टिंग डिबेंचर है उसकी cost भी निकालना चाहती हो। उस केस में नेट प्रोसीड्स का क्या मतलब होगा? नया डिबेंचर तो आप इशू कर नहीं रहे, जो आपका मार्केट में एग्जिस्टिंग डिबेंचर है उसका मार्केट प्राइस क्या चल रहा है आप उसके तहत भी निकाल सकते हैं। ध्यान से समझ लेंगे मैं क्या बोल रहा हूं। नेट प्रोसीड्स वर्ड यूज कब होगा? जब आप नया डिबेंचर इशू कर रहे हो कि हमने जब डिबेंचर इशू किया तो हमें कितनी प्रोसीड्स आई। लेकिन अगर आपका कोई एग्जिस्टिंग डिबेंचर है, मार्केट में ऑलरेडी है, सौ रुपए वाले डिबेंचर की लेट से फेस वैल्यू सौ है जिसकी मार्केट में एक सौ बीस रुपए का उसका प्राइस है, तो वो एक सौ बीस रुपए will work as the net proceeds. ठीक है ना।
तो वो एग्जिस्टिंग के केस में हो जाएगा। हालांकि इसमें इतनी ज्यादा आवश्यकता नहीं, जब शेयर्स वाले में जाएंगे इक्विटी वगैरह में तब मैं वहां पर आपको सिखाऊंगा, वहां पर ज्यादा आवश्यकता उस चीज की पड़ती है। तो ये फॉर्मूला हो गया केडी का I into one minus T upon NP into hundred सीख लिया। अब इससे संबंधित क्वेश्चन धड़ाधड़ हमें करने हैं। अगर मैं आपको बुक पर लेकर जाऊंगा तो वहां आप देखेंगे शुरुआत के कुछ सवाल मैंने लिखा हुआ है, to be written in class, to be written in class, तो वो क्वेश्चंस मैं आपको क्लास में ही डिक्टेट करने वाला हूं, ठीक है ना। So we are ready guys, let us start with the question one. Question one, question one है, क्यों ना शुभ नाम से शुरुआत करें। TRG limited issued 10% 50,000 debentures of rupee 100 each. TRG Limited issued 10% 50,000 debentures of rupee 100 each. Find KD if tax rate is 35%. Find KD if tax rate is 35%. Solution. सबसे पहले तो क्वेश्चन पढ़कर यह पता लगाना कि क्या ये इररिडीमेबल डिबेंचर है। क्वेश्चन ने डिबेंचर वर्ड तो खुद ही लिख दिया, मतलब हाँ भाई डिबेंचर तो है। ये कैसे पता चलेगा कि ये इररिडीमेबल है कि रिडीमेबल है? अगर रिडीमेबल होंगे तो क्वेश्चन बताएगा कि कितने साल बाद रिडीमेबल है, लेकिन क्वेश्चन ने ऐसा कुछ यहां पर नहीं लिखा, मतलब ये डिबेंचर क्या है, इररिडीमेबल है। इररिडीमेबल के केस में फॉर्मूला हम जानते हैं केडी का I into one minus T बटे एनपी गुना सौ, ये फॉर्मूला हमें पता है। लेकिन जब एग्जाम में करेंगे तो पहले I T N P जो जो वेरिएबल है सबसे पहले उन्हें सेट करना, उसके बाद फॉर्मूला लगाना, ठीक। तो सबसे पहले हम कहते हैं आई, क्या सिखाया था मैंने, फेस वैल्यू का परसेंटेज लगाना, इंटरेस्ट। फेस वैल्यू कितनी है क्वेश्चन में, सौ रुपए, इंटरेस्ट परसेंटेज कितना है दस प्रतिशत, तो आई हो गया दस रुपए। टी कितना है थर्टी फाइव परसेंट, और हमारे पर्पस के लिए हमें कैसे लिखना है पॉइंट थ्री फाइव, ये परसेंटेज में होता है पॉइंट थ्री फाइव। एनपी का मतलब होता है नेट प्रोसीड्स। कैसे स्टार्ट होता है, फेस वैल्यू, फेस वैल्यू में प्रीमियम है तो ऐड करो, क्या कोई प्रीमियम है क्वेश्चन में, नहीं है। क्या कोई डिस्काउंट है, नहीं है। मतलब जो फेस वैल्यू सौ रुपए था वही आपका क्या हो गया मार्केट, वही क्या हो गया इशू प्राइस। मैं यहां पर लिखकर दिखा दूं, सौ रुपए की फेस वैल्यू कोई क्वेश्चन में प्रीमियम नहीं, कोई डिस्काउंट नहीं, तो इशू प्राइस सेम हो गया फेस वैल्यू जैसा। क्वेश्चन में कोई cost of issue, flotation cost भी नहीं, तो आपका नेट प्रोसीड्स क्या हो गया, सेम हो गया। और इस केस में आपको करके दिखाने की भी आवश्यकता नहीं है एग्जाम में, क्योंकि क्वेश्चन में कोई भी पॉइंट है ही नहीं प्रीमियम डिस्काउंट एक्सेट्रा का। नेट प्रोसीड्स सेम आ गया आपका सौ रुपए। सारे वेरिएबल मिल गए। Now we are ready to apply the formula. तो हम कहेंगे भैया KD is equal to I into one minus T divide by NP into hundred. Six point five divide by hundred into hundred, तो ये आपका उत्तर आ गया पुत्र सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट। लीजिए, ठीक है जी। तो इस तरह से बड़े आसानी से हमने इसका उत्तर निकाल लिया। सबसे पहले फॉर्मूला लगाना नहीं है, I T N P जो वेरिएबल है सबसे पहले उन्हें सेलेक्ट करो, उन्हें फाइनलाइज करो, फ्रीज करो, उसके बाद फॉर्मूला में भर दो तो कभी गलती नहीं होगी। याद रखना, जल्दी करने से कुछ हासिल नहीं होगा। एग्जाम में अगर मार्क्स लेने हैं तो you have to show each and every step very carefully. ये हुआ पहला प्रश्न। प्रश्न नंबर दो पर आ गए। Question two, assume in question one that TRG Limited issued the debentures at, assume in question 1 that TRG Limited issued the debentures at 10% discount. Question 2 में हम क्या कह रहे हैं, एज्यूम कीजिए कि जो डिबेंचर थे वो 10% डिस्काउंट पर इशू किए गए। कोई बात नहीं, आराम से सभी वेरिएबल को एक एक करते हुए पहले फ्रीज करेंगे। सबसे पहले आगे आई पर, सर चेंज हो जाएगा सर क्योंकि इस बार डिस्काउंट है। और पुत्र मैं तो अनु दस अस्सी, interest is always calculated on the face value, the face value still same hundred rupee. ध्यान रखें प्रीमियम या डिस्काउंट या कॉस्ट ऑफ इशू के कारण आपके इंटरेस्ट पर फर्क नहीं पड़ेगा। इंटरेस्ट फेस वैल्यू पर निकलेगा, फेस वैल्यू सौ रुपए, इंटरेस्ट का रेट है दस प्रतिशत, ये दस रुपए ही रहेगा, इसमें कोई चेंज नहीं है। बात करें टी की, टी था थर्टी फाइव परसेंट जो कि अभी भी सेम रहेगा पॉइंट थ्री फाइव। हाँ, जब बात आई नेट प्रोसीड की, यहां पर आपका चेंजेस होगा क्योंकि इस बार there is a discount on issue. Question में गए क्योंकि क्वेश्चन वन सेम चल रहा है तो फेस वैल्यू कितनी है सौ रुपए। हम कहेंगे नेट प्रोसीड्स की कैलकुलेशन के लिए face value per debenture is equal to hundred rupee, जिसमें से there is a discount on issue, तो जिसे माइनस करेंगे, माइनस डिस्काउंट ऑन इशू बेटा कितना है, क्वेश्चन ने कहा टेन परसेंट, फेस वैल्यू सौ रुपए, सौ रुपए का दस प्रतिशत यानी कि दस रुपए माइनस हो गया, और ये आ गया आपका ninety rupee. So this is the net proceeds. ninety rupee becomes the net proceeds. Very very important, ध्यान रखेंगे, बच्चों के माइंड में ये आ जाता है एकदम से, अरे डिस्काउंट आ गया तो चलो इंटरेस्ट को चेंज कर दें, इंटरेस्ट के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक, ये नाइंटी रुपी आपका आ गया। फॉर्मूला लगाएँगे केडी का, I that is ten into one minus T that is point three five upon NP that is ninety into hundred. तो ten into one minus point three five हो गया जी six point five divide by ninety into hundred, जो उत्तर आपके पास आएगा that is six point five divide by ninety percent, seven point two two percent. Calculator पर करेंगे तो seven point two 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 चलता जा रहा है, लेकिन हमें up to two decimal place तक आंसर को अपने लिखना है बेटा। कंप्लीट करेंगे इसे भी, question number two, this was the question number two, इसे भी कंप्लीट करेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। मेन पॉइंट क्या रहा, नेट प्रोसीड्स की कैलकुलेशन रही। कोई भी नहीं मेरा। So this is question number two. चलें क्वेश्चन नंबर थ्री पर, उम्मीद करते हैं नोट कर लिया है आपने। Question number three, assume in question one that TRG Limited, assume in question 1 that TRG Limited issued the debentures at 10% premium. तो क्वेश्चन वन में एज्यूम करें कि जो डिबेंचर इशू किए थे टीआरजी लिमिटेड ने वो टेन परसेंट प्रीमियम पर थे। हमने क्वेश्चन टू में क्या बनाया था कि भैया आपने डिस्काउंट पर इशू किए, तीसरे केस में क्या बना दिया, टेन परसेंट प्रीमियम पर इशू किए। आइए देखते हैं इसके कारण क्या इंपैक्ट पड़ेगा।
सॉल्यूशन सबसे पहले हम बात कर रहे हैं वेरिएबल्स के। So I is still same, it is always calculated on the face value, जो कि दस, जो कि सौ रुपए ही है, तो सौ रुपए का दस प्रतिशत हो गया बेटा दस रुपए। टी वॉज थर्टी फाइव परसेंट, तो ये आपका पॉइंट थ्री फाइव ही आ गया। जहां तक है नेट प्रोसीड्स की बात, यहां पर चेंजेस होंगे। So face value per debenture as given in the question is बेटा हंड्रेड रुपी, क्योंकि प्रीमियम है तो प्रीमियम ऐड होगा। प्रीमियम के होने के कारण कंपनी को जो पैसा है वो ज्यादा आता है, नेट प्रोसीड्स बढ़ जाएगी। कितना है प्रीमियम? दस प्रतिशत। किस पर लगाना? फेस वैल्यू पर। सौ रुपए का दस परसेंट दस रुपए। सो आपका जो नेट प्रोसीड्स बना that is hundred and ten rupee. Net proceeds कितना हुआ जी? एक सौ दस रुपए। जैसे ही आपके पास तीनों वेरिएबल आए उसके बाद का काम आसान है, इसीलिए बार-बार कह रहा हूं जल्दबाजी नहीं करनी। कई बच्चे बस जोश में बैठे हैं, सर से पहले अपना आंसर निकालना। बेटा मुझसे कंपटीशन मत करो, मैं तो आपका टीचर हूं, ठीक है ना, तो मुझसे कंपटीशन करके कोई हल नहीं होगा। और वैसे भी ये नहीं कि सर का आंसर निकालने से पहले मैं अपना आंसर निकालूंगा तो मुझे अच्छा लगेगा, इसमें अच्छा लगने वाली क्या बात है। पहले I T N P सब कुछ फ्रीज करना है। एग्जाम में नंबर इस चीज के नहीं मिलते कि आपको नॉलेज कितनी है, एग्जाम में नंबर मिलते हैं इस चीज के कि आपने उस नॉलेज का प्रदर्शन अपनी एग्जामिनेशन शीट पर किस प्रकार से किया है, तो उस चीज को हमेशा याद रखना है। आ गए उत्तर निकालने के लिए। KD is equal to I कितना था ten into one minus point three five upon N P into hundred, six point five divide by one hundred and ten into hundred, तो ये आ गया जी सिक्स पॉइंट डिवाइड बाई एक सौ दस इंटू हंड्रेड, फाइव पॉइंट, देखो कैलकुलेटर पे क्या आ रहा है नाइन जीरो नाइन, तो उसको नाइन वन कर देंगे, five point nine one percent जी लिख लीजिए, लिख लीजिए। मेरी राहें तेरे तक हैं, इश्क मेरा तू बेशक है, साथ छोड़ूंगा ना तेरे पीछे आऊंगा, छीन लूंगा या खुदा से मांग लाऊंगा, तेरे नाल तकदीरां लिखवाऊंगा, मैं तेरा बन जाऊंगा, मैं तेरा बन जाऊंगा हो सो तेरी मैं कसम। चलिए जी, उम्मीद करते हैं ये वाला डन क्वेश्चन भी डन हो गया। अब हमने ये तीन प्रश्न किए क्यों, इसके पीछे एक राज है, उस राज को जानते हैं। तीनों क्वेश्चन में आपने ये देखा जो फेस वैल्यू है, जो इंटरेस्ट रेट है और जो टैक्स का रेट है वो सब सेम रहा। हमने सिर्फ चेंज किया तो क्या, सबसे पहले वाले क्वेश्चन में डिबेंचर इशू जब किए ना डिस्काउंट ना प्रीमियम, मतलब debentures were issued at par. आपकी इफेक्टिव cost है साढ़े छह प्रतिशत की। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना था? टेन, लेकिन क्योंकि हमें पता है टैक्स सेविंग मिलती है जिसके कारण आपका रेट रह गया इफेक्टिव cost का सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट। जैसे ही हमने कहा कि भैया पार पर नहीं डिस्काउंट पर इश्यू होगा, डिस्काउंट को हमेशा हम नेगेटिव नजरों से देखते हैं, तो आज ये प्रूव हो गया कि भाई नेगेटिव क्यों है। जैसे ही क्वेश्चन टू में आपने डिस्काउंट लगाया, आपकी जो इफेक्टिव cost है वो कितनी आ गई? सेवन पॉइंट टू टू, जबकि बिना डिस्काउंट के ये cost आपकी कितनी आ रही थी? सिक्स पॉइंट फाइव। इंटरेस्ट का रेट सेम है, टैक्स का रेट सेम है, हर चीज सेम है, सिर्फ फर्क क्या है? डिस्काउंट का। जब एट पार इशू किया तो सिक्स पॉइंट फाइव, लेकिन जैसे ही डिस्काउंट पर इशू किया तो आपकी इफेक्टिव cost बढ़ गई। रीजन, क्योंकि आपका न्यूमरेटर सेम है, आपको साढ़े छह रुपए की ही cost पड़ रही है, जबकि फंड्स जो हैं वो कम आए। फर्स्ट वाले केस में जो पार वाला केस था, यहां पर आपको फंड्स कितने रुपए के आए थे? सौ रुपए के। सौ रुपए के आपको फंड्स आए, जबकि सेकंड वाले केस में आपको जो फंड्स है वो कितने रुपए के आए? सिर्फ नाइंटी रुपए के फंड्स आए। रुकिए जी, नाइंटी रुपए के। फर्स्ट वाले केस में कितने के फंड्स आए थे? हंड्रेड रुपए के। हम्म, उम्मीद करते हैं देख पा रहे हैं। और तीसरे केस में जब आए यहां तो हमने और सोने पे सुहागा कर दिया, हमने कहा डिस्काउंट नहीं प्रीमियम पर करो। अब जैसे ही प्रीमियम पर किया, हम हमेशा प्रीमियम को एक पॉजिटिव सोच, पॉजिटिव नजरों के साथ देखते हैं कि भाई ये बड़ी सही चीज है जिंदगी में। तो यहां पर हमने देखा जो आपकी इफेक्टिव cost है वो रह गई फाइव पॉइंट नाइन वन, जो क्वेश्चन वन था एट पार वहां पर थी सिक्स पॉइंट फाइव, ये उससे भी कम आ गई। रीजन, आपका जो न्यूमरेटर है सिक्स पॉइंट फाइव, खर्चा तो उतना ही लग रहा है, लेकिन आपको जो फंड्स हैं वो एक्स्ट्रा मिल गए, यानी कि इस केस में एक सौ दस रुपए आ गए, बट मुझे सिर्फ खर्चा करना पड़ा साढ़े छह, जबकि केस वन में आपको सौ रुपए आए थे और उसके ऊपर खर्चा कितना करना पड़ा था? साढ़े छह, लेकिन यहां पर एक्स्ट्रा दस रुपए आए, जिसकी वजह से मेरा इफेक्टिव cost जो है वो कम हुआ है। तो ये पहले तीन क्वेश्चन कराने का पर्पस ये था, सो that आपको डिस्काउंट और प्रीमियम का मतलब जो है एक्चुअल में समझाया जा सके। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर, लेकिन इससे पहले कि आगे बढ़े कुछ चीजें हैं जो कि as a teacher, as a mentor, as a guide मुझे बातचीत करनी बहुत आवश्यक है। हम क्या करते हैं, इस कोर्स में आते हैं, जब आते हैं तो बहुत जोश होता है कि यार मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, और अच्छी बात है, होना भी चाहिए, बड़ी सिंपल सी बात है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि अपने जीवन में इस कोर्स में आने से पहले जो भी स्कूल कॉलेज आपने किया है वहां पर बहुत अच्छे मार्क्स से आप करते रहे हैं प्रदर्शन, टॉप करते रहे हैं काफी बच्चे, ठीक है ना। लेकिन जब इस कोर्स में आते हैं तो कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि बच्चों के मार्क्स कम हो जाते हैं, जो पढ़ने की इच्छाएं हैं वो कहीं ना कहीं कम हो जाती हैं और हम उतना स्कोर नहीं कर पाते जितना कि हमें करना चाहिए। उसका सबसे बड़ा रीजन क्या है कि हमारा खुद के ऊपर डिसिप्लिन नहीं है, we are not self discipline. एक हम जो कहते हैं जो सक्सेसफुल होने के लिए एक भूख की जो आवश्यकता होती है वो भूख कहीं ना कहीं गायब हो जाती है।
ऐसा क्यों होता है? ऐसा क्यों होता है? क्योंकि शायद ऐसा जब हम स्कूल कॉलेज में थे तब हमारे ऊपर कोई ना कोई होता था जज करने के लिए, खासकर स्कूल में एक रेगुलेटेड एनवायरनमेंट था, इतने बजे स्कूल जाना है, इतने बजे वापस आना है, बीच में ये ये पीरियड्स होंगे, हर पीरियड में टीचर आते थे, काम करवाते थे, आप कोई भी हरकत ऐसा नहीं कर सकते थे, करते थे तो पनिशमेंट मिलती थी। फिर साथ में होमवर्क मिलता था, होमवर्क करके लेकर जाना होता था, अगले दिन कॉपी चेक होती थी, समय समय पर आपको इवेल्युएट करने के लिए टेस्ट एक्सेट्रा जो है होते रहते थे। जैसे आप इस कोर्स में अनरेगुलेटेड हो गए, कोई कॉलेज वगैरह तो है नहीं, तो आपने कहा यहाँ कौन देख रहा है, और हमें ये पता नहीं चलता कि कब ये चीज हमारी आदत में तब्दील हो जाती है। शुरुआत में हमें लगता है ठीक है आज क्लास नहीं देखते, आज नहीं पढ़ते तो क्या हो जाएगा, लेकिन ये चीज कब आपकी आदत बन जाती है, कब आप इसके अधीन हो जाते हैं, हमें पता ही नहीं चलता। तो भाई हम इस कोर्स में आए हैं, अपने सुनहरे भविष्य के लिए आए हैं, अपने आप को जीवन में कुछ बनाना चाहते हैं, किसी पर्टिकुलर ओहदे तक पहुंचना चाहते हैं, किसी मुकाम को पाना चाहते हैं। हर इंसान जीवन में कोई ना कोई लक्ष्य जरूर लेकर रखता है, उस लक्ष्य को अगर पाना चाहते हैं तो हमें इन सारी चीजों को छोड़ना होगा, हमें सेल्फ डिसिप्लिन्ड होना होगा, हमें अपने आप को एक शेड्यूल में बांधना होगा। अगर हम ये चाहते हैं कि एग्जाम देने के बाद जो रिजल्ट डे होगा उस पर हमारे चेहरे पर सिर्फ स्माइल रहे और किसी भी प्रकार की नेगेटिविटी ना आए, तो हमें एफर्ट्स आज करने होंगे। अगर हम ये सोचते हैं कि कम एफर्ट से अच्छा रिजल्ट ले आएंगे तो ये नहीं हो सकता। ये तो भाई गांधी जी ने भी कहा था, it's one sin, it's a sin, ये पाप है अगर आप ऐसा सोचते हैं कि मैं सिर्फ रिजल्ट्स ले आऊं बिना एफर्ट्स का, कम एफर्ट से, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा होना भी नहीं चाहिए। So you will have to study. और इस एज में हमारा काम है ही क्या, कोई और बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज हमारे ऊपर तो नहीं है। हाँ, कहीं कहीं ज्यादा दिक्कत होती है, जेन्युइन प्रॉब्लम्स होती हैं कुछ स्टूडेंट्स के साथ, जहां पर कुछ और फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी उन्हें निभानी पड़ती है, लेकिन फिर बेटा life is yours only, we are responsible for our life. मेहनत तो हमें करते रहनी पड़ेगी, we will have to do the hard work. हम ये नहीं कह सकते कि मैं मेहनत नहीं करूंगा या मैं मेहनत कम करूंगा। अगर मैं ये देखता हूं कि दूसरा बच्चा रैंक ले आया, दूसरा बच्चा फर्स्ट रैंक में पास हो गया, तो यार उसने उतनी मेहनत की, वो उतना डिजर्व करता था। सवाल ये उठता है क्या हम उतनी चीज डिजर्व करते हैं या नहीं करते हैं। हम कई बार बोलते हैं सर पढ़ाई बहुत की, सर पढ़ाई बहुत की, लेकिन रिजल्ट नहीं आ पाया अनुकूल। कितने पढ़ाई की, कैसे मेजर करोगे कितनी पढ़ाई की? सर दिन में छह घंटे पढ़ता, दूसरा का सर मैं तो दस घंटे पढ़ता था फिर भी नहीं हो पाया। ऐसा कोई मापदंड नहीं है कि जितना ज्यादा पढ़ोगे उतना ही ज्यादा आप पास हो जाओगे, उतने अच्छे मार्क्स लाओगे। आपको इफेक्टिव स्टडी करनी है, you have to do the quality study. अगर आप मेरे स्टूडेंट हैं, भिन्न भिन्न लेक्चर्स में बातें करता रहूंगा आपके साथ जीवन की, तो वहां पर मैं ये सिखाता हूं कि जीवन में क्वांटिटी इंपॉर्टेंट नहीं है, क्वालिटी इंपॉर्टेंट है। जब से मैं इस फील्ड में आया, कोचिंग फील्ड में, तब से बहुत सारे बच्चों को मैंने यही सिखाया कि सौ का अटेम्प्ट करने के पीछे मत भागो, जितना भी अटेम्प्ट करो उसको सही से करो। बहुत बार ऐसा होता है कि पूरा पेपर अटेम्प्ट हम नहीं कर पाते, लेकिन किसी ना किसी टीचर का सुना होता है बेटा पेपर तो पूरा अटेम्प्ट करना, तो जो आता है हम उसे भी गलत मलत तरीके से कराते हैं, प्रेजेंटेशन अच्छे से नहीं करते, तो ये चीज गलत है। हम कहते हैं सौ नंबर का अटेम्प्ट करके आप साठ लेकर आते हो, उससे ज्यादा बेहतर है आप अस्सी का अटेम्प्ट करके सत्तर ले आओ।
खुद को खुशी होगी कि यार मैंने 80 का अटेम्प्ट किया तो भी 70 आ गए। जब आप अपना शीट चेक करो, एग्जाम होने के बाद जब शीट्स को पलटो तो आपको खुद पर एक प्राउड फीलिंग आनी चाहिए कि मैंने ऐसा पेपर अटेम्प्ट किया है। लेकिन ऑब्वियस सी बात है वो सब चीजें पॉसिबल कब हैं, अगर आप पहले एग्जाम से पहले का जो समय है उसमें मन लगाकर पढ़ाई करोगे। जैसे मैं आपको क्लास दे रहा हूं, जैसे मैं आपको सिखा रहा हूं, आप बच्चों को प्रॉपर रजिस्टर मेंटेन करना चाहिए। कुछ चीजें आप, कुछ चीजें मैं सिखाता नहीं हूं, वो मैं एज्यूम करता हूं कि जो बच्चे देखने वाले वो खुद सीख जाएंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने तीन प्रश्न किए, मैंने क्वेश्चन वन शीट अलग शीट पर किया, क्वेश्चन टू नेक्स्ट शीट पर किया, क्वेश्चन थ्री नेक्स्ट शीट पर किया। मैं कभी भी कोई क्वेश्चन सेम शीट पर स्टार्ट नहीं करूंगा। सिमिलरली अगर आप देखें कॉन्सेप्ट वाली चीज, मैंने आपका कॉन्सेप्ट वन यहां लिखा, कॉन्सेप्ट टू मैंने न्यू शीट से स्टार्ट किया। मैं हमेशा कॉन्सेप्ट भी <coughs> न्यू शीट से स्टार्ट करता हूं। तो ये चीजें मेरे अंदर अब घर कर चुकी है। मैंने इतने सारे एग्जाम दिए, इतने सारे रैंक्स लिए, तो मेरा एक स्टैंडर्ड एसओपी बन चुका है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, कि मैं इसी के तहत काम करता हूं। और मुझे पता है कि अगर मैं वैसे करूंगा तो मुझे बहुत ज्यादा खुशी मिलेगी, मैं एक ऑर्गेनाइज्ड वे से चलूंगा। The same thing we have to adopt in our daily life also. आपको एक समय तय करना है कि यार इस समय मैं ये वाली क्लास देख रहा हूं। अगर आपने मेरी ये क्लास ली तो डेली का एक समय बांध लीजिए कि यार मैंने जितने दिन का ये कोर्स है, डेली मैंने लेट से मॉर्निंग में, आफ्टरनून में या इवनिंग में कोई भी अपनी चॉइस का एक टाइम फ्रीज कर लो, फिर उसी टाइम पर डेली आप इस क्लास को देखिए कि मैं लेट से मॉर्निंग में एट टू टेन ये क्लास देखूंगा तो डेली एट टू टेन आपको देखना है। अब मैं आपको चीजें करा रहा हूं, बच्चे ऐसे बैठकर लेक्चर देखते हैं, यार ऐसे बैठकर लेक्चर नहीं देखा जाता। You have to write down the things. मैं आपके साथ इतनी मेहनत करता हूं, मैं सारी चीजें एक एक करके लिख रहा हूं, नहीं तो मैं क्या कर सकता हूं, मैं ऐसे बैठकर सिर्फ डिक्टेट कर सकता हूं, लिख लो। लेकिन मैं लिख रहा हूं, रीजन है कुछ, क्योंकि जब तक आप मुझे लिखते हुए नहीं देखेंगे आप मोटिवेट कहां से होंगे। आपका लीडर जो अगर काम नहीं करेगा तो फॉलोअर कैसे काम करेंगे। So you have to lead a good life, you have to set by example to the others. कल को आप प्रोफेशनल बनेंगे, आप प्रैक्टिस करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन में जॉब के लिए जाते हैं, आप अगर दस लोगों की टीम को लीड कर रहे हो तो they will see first of all you. आपके कहने से ज्यादा बेटर है आप उन्हें अपने एक्शन से समझाएंगे। तो ये छोटी-छोटी चीजों का हमें बहुत सारा ख्याल रखना है। और मेन बात यही है कि मेहनत करते रहनी है, हार्डवर्क करते रहना है, जो भी चीजें हैं उन्हें करना है। बहुत सारे बच्चों को मैसेज आता है मुझे, सर आपने जो क्लास में लिखा था वो वाले नोट्स दे दो। क्यों भाई, तुम क्यों नहीं लिख रहे हो? Why are you not writing? I will not give at all. मैं नहीं दूंगा अपने नोट्स। क्यों दूं? ये मेरी मेहनत है, आप अपनी मेहनत कीजिए, बात खत्म हो गई। उसके बाद जब आपको होमवर्क के लिए क्वेश्चन मार्क करवाए जाते हैं, चाहे उसका सॉल्यूशन बुक आपको साथ में मिलता है इस कोर्स में, लेकिन तब भी इसका मतलब ये नहीं कि आप उस सॉल्यूशन बुक आपने टिक मार्क करते हुए चेक कर ली कि हाँ हाँ ये ठीक है। अरे भाई मेरी किताबें मैंने बनाई है तो ऑब्वियस सी बात है ठीक है। आपको उसको लिखकर हल करना है, एक होमवर्क का रजिस्टर अलग से लगाना है, जो एडिशनल क्वेश्चन फॉर प्रैक्टिस है उनको एक एक करते हुए सॉल्व करना है, और सॉल्व करने के बाद ही आपको चेक करना है।
कहां से? सॉल्यूशन बुक से कि क्या आपका उत्तर सही है या नहीं है। आपको सॉल्यूशन बुक में जाकर टिक मार्क नहीं करना है। So you have to understand the importance of the hard work, importance of doing the things rather than reading the things. भैया this is the practical subject, how can you assume कि आप यहां पर सिर्फ पढ़कर जाओगे और आप एग्जाम में जाकर लिख दोगे एकदम से? It is not possible. Practice कहां हुई? सर हमने तीन क्वेश्चन किए तो तीन क्वेश्चन मैंने किए, आपने तो इनको कॉपी किया, आपकी खुद की प्रैक्टिस कहां हुई? आपकी खुद की प्रैक्टिस तब होगी जब आप मेरे वाले एडिशनल क्वेश्चन को खुद से लिखकर हल करोगे, तब जाकर आपकी प्रैक्टिस होगी। एंड जो भी काम हाथ में लिया उसको फोकस्ड अप्रोच के साथ हमेशा खत्म करना। करंटली आपके हाथ में क्या है? ये कोर्स है हमारा, इस कोर्स को खत्म करना है। उसको और शॉर्ट टर्म में ले आऊं तो हमें इस पर्टिकुलर अपने लेवल नंबर टू को क्लियर करना है। लेवल नंबर टू के अंदर आ जाओ तो इस सब्जेक्ट को क्लियर करना है। तो फोकस्ड अप्रोच से पढ़ना है, हमें डिसिप्लिन रहना है, सेल्फ डिसिप्लिन में रहते हुए एक शेड्यूल बनाना है और फोकस रहना है कि मुझे इस सब्जेक्ट को इतने टाइमिंग के अंदर खत्म करना है और उसके बाद रिवीजन इस प्रकार से करनी है, सो दैट एग्जाम के समय पर हमें आपत्ति ना हो। एग्जाम के समय डर किसको लगता है? बच्चे के मन में डिसबिलीफ कब आ-, डिसबिलीफ कब आता है? सेल्फ बिलीफ नहीं हो पाता, खुद के ऊपर ट्रस्ट नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि मेहनत में कमी है। अगर आपने सारी चीजों को कायदे से किया है, प्रॉपर तरीके से क्लासेस अटेंड किए हैं, प्रॉपर तरीके से आपने अपने नोट्स बनाए हैं और सारी चीजें लिख लिख कर करी हैं, जो क्वेश्चन क्लास में करवाए गए, जो होमवर्क के क्वेश्चन सबको किया है, तो आपको कभी भी अपने ऊपर डिसबिलीफ होगा ही नहीं। आप एग्जाम हॉल के अंदर जब जाओगे पूरे कॉन्फिडेंस से जाओगे कि हाँ इस सब्जेक्ट में तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं डेफिनेटली बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आ सकता हूं। और ये तभी मुमकिन है जब आप अच्छे से पहले अपने चीजों को समेट कर रखोगे, ठीक है ना। तो ऐसी बातें बीच-बीच में हम बहुत सारी करते रहेंगे। जीवन में कोई भी चीज आसानी से नहीं मिलती, you have to do lot of things, जलना पड़ता है, तपना पड़ता है, ठीक है ना। आइए जी, इनका दौर तो चलता रहेगा। तीन प्रश्न हो गए हमारे सामने, अगला प्रश्न ये रहा, क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ गए जी। Shikha limited issued, Shikha limited issued ten percent five million debentures. Shikha limited issued ten percent five million debentures of rupee hundred each at ten percent discount, full stop. Flotation cost rupee 3 per debenture. Flotation cost rupee 3 per debenture. Tax rate is a 0%.
Find KD. Shikha limited issue 10% 5 million debenture of rupee 100 each, यानी कि एक डिबेंचर का फेस वैल्यू 100 रुपए, और कैसे आपने इशू किया? 10% डिस्काउंट पर। इस बार फ्लोटेशन cost भी है 3 रुपए पर डिबेंचर की और टैक्स रेट 0%। एक्चुअल में जीरो होना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है, लेकिन मैंने आपको लिखवाया सो दैट हम कैलकुलेशन सीखना चाह रहे हैं कि अगर टैक्स जीरो हो तो कैसे होगा, ठीक है ना। पता लगा एग्जाम में एकदम से सरप्राइज आ गया और आप गुगली बनकर आप उसको हल ही नहीं कर पाए, कंफ्यूज हो गए। तो एक क्वेश्चन ऐसा भी मैं क्लास में करा देता हूं आपको। फाइंड केडी। सबसे पहले तो ये देखो क्या रिडीमेबल है या इररिडीमेबल है। क्या क्वेश्चन ने ये बताया कितने समय के बाद ये रिडीम होगा? नहीं बताया, तो मतलब ये इररिडीमेबल है। और करना क्या है, आई, टी और एनपी सबसे पहले उनको फ्रीज करेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो आई, आई का मतलब क्या है? इंटरेस्ट पर डिबेंचर। एक डिबेंचर की फेस वैल्यू है 100 रुपए, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है 10%, तो आई आ गया जी 10 रुपी। इसमें तो आपत्ति नहीं। मैंने कहा था क्वेश्चन लिखकर डराएगा 5 मिलियन वगैरह वगैरह, तो हमें नहीं देखना, अपन एक डिबेंचर कैलकुलेशन करेंगे, अपना आंसर सेम आएगा। टैक्स रेट की बात करें तो कितना है? 0%, टैक्स तो जीरो हो गया। एनपी की बात करते हैं, नेट प्रोसीड्स निकालना है, starting with the face value per debenture. Face value per debenture कितना है दोस्तों? 100 रुपए। क्वेश्चन में कहा गया था कि 10% डिस्काउंट पर इशू किया, तो माइनस डिस्काउंट ऑन इशू 100 रुपए का 10%, 10 रुपी माइनस किया तो ये आ गया 90 रुपी। इसको क्या कहते हैं? इशू प्राइस पर डिबेंचर। आपका 100 रुपए वाला डिबेंचर पर आप दे रहे हैं 10% का डिस्काउंट, यानी कि 90 रुपए का हो गया इशू प्राइस। लेकिन यहीं पर बात खत्म नहीं हुई, क्वेश्चन ने यह भी कहा फ्लोटेशन cost है 3 रुपए प्रति डिबेंचर, तो minus flotation cost, minus flotation cost कितना जी? 3 रुपी। फ्लोटेशन cost 3 रुपए, तो ये आया आपका 87 रुपी, 87 रुपी। अगले क्वेश्चन से इसका हम थीम चेंज करेंगे, इसको वॉयलेट कलर से लिखेंगे सो दैट हमारी लाइन सही से बन जाए। 87 रुपी। और अंत में हम लगाएंगे formula K D is equal to I which is 10, 1 minus 0 divide by 87 into 100. So 10 divided by 87 into 100 gives you 11.49% जी। 11.49% बेटा आंसर आएगा इसका। लिखेंगे।
चलिए जी अगला प्रश्न करते हैं। इस कॉन्सेप्ट से संबंधित अंतिम प्रश्न मैं आपको करवा रहा हूं, क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर फाइव, आइए जी let us write down. Sehwag limited, Sehwag कौन नहीं जानता इस क्रिकेटर को, क्या धुआंधार बल्लेबाजी करते थे और हमारे favourite Sehwag limited issued 10% issued 10% 1 lakh debentures of rupee 100 each at 10% premium. Sehwag Limited issued 10% 1 lakh debenture of rupee 100 each at 10% premium. Full stop. Flotation cost is 10%. Find KD, find KD if tax rate is 40%. Find KD if tax rate is 40% जी। तो ये प्रश्न हमारे सामने आ गया। सहवाग लिमिटेड ने इशू के 10% 1 लाख डिबेंचर है। नंबर ऑफ डिबेंचर हमारे लिए मायने नहीं रखते। एक डिबेंचर कितने का है ये बताइए, 100 रुपए का। प्रीमियम पर इशू किया 10% पर, फ्लोटेशन cost है 10%, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। पिछले क्वेश्चन में इसमें फर्क क्या है, पिछले में मैंने आपको फ्लोटेशन cost सीधा बता दिया था रुपी थ्री पर डिबेंचर, यहां पर परसेंटेज में दिया है। और find KD if tax rate is 40%। सबसे पहले आ गया जी आई, इंटरेस्ट की बात करते हैं, which is interest पर डिबेंचर, 100 रुपए का फेस वैल्यू और रेट ऑफ इंटरेस्ट है पुत्र 10%, तो इंटरेस्ट का अमाउंट आ गया 10 रुपए। टैक्स रेट कितना है 40%, तो हमारे लिए हो गया जी 0.4। बात जब करेंगे नेट प्रोसीड की तो मेन चीज net proceed starting with face value पर डिबेंचर जो कि है 100 रुपए। क्वेश्चन ने कहा इस बार आपने जब इशू की तो प्रीमियम पर इशू की, तो प्लस कर दिया जी प्रीमियम ऑन इशू।
सौ रुपए की फेस वैल्यू, इसके ऊपर दस प्रतिशत यानी कि दस रुपए। मैंने कहा था इस प्रश्न से मैं थीम चेंज करूंगा, वो जो कलर था हमें नहीं भाया तो हमने ये वाला कलर ले लिया। आगे हर प्रश्न में हम इसी कलर को यूज करेंगे। ये हो गया जी एक सौ दस रुपए। क्या चीज है ये आपका? Market price, sorry issue price पर डिबेंचर, इशू प्राइस पर डिबेंचर। इसके बाद माइनस करना है flotation cost, very very important point लिख दो यहां पर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आप भी किसी तरह की निशानी इस पर लगा लेना। पिछले प्रश्न में क्या था? फ्लोटेशन cost रुपी में था, एब्सोल्यूट अमाउंट थ्री रुपी। यहां पर क्या है? परसेंटेज में है। फ्लोटेशन cost दिया है दस प्रतिशत। सवाल खड़ा हुआ जब टेन परसेंट अप्लाई करूं तो हंड्रेड पर करूं या हंड्रेड एंड टेन पर करूं? प्रीमियम और डिस्काउंट के लिए दिक्कत नहीं, सोचना नहीं पड़ता, वो तो फेस वैल्यू पर ही लगता है। लेकिन फ्लोटेशन cost अगर परसेंटेज में है तो अप्लाई कहां पर करूं, फेस वैल्यू पर करूं या इशू प्राइस पर करूं? Always on the issue price. Sir कैसे? एग्जांपल बना देते हैं। जब आप अंडर राइटिंग के प्रोविजन पढ़ते हैं कंपनीज एक्ट में, अंडर राइटर को अपनी सर्विसेज के लिए कंपनी की तरफ से मिलती है कमीशन। कंपनीज एक्ट में बड़े ही क्लियरली लिखा है कायदे से कि जो कमीशन है that is to be given on the issue price, क्योंकि अंडर राइटर रिस्क लेता है कि अगर लोगों ने डिबेंचर ना लिए, पब्लिक ने ना लिए तो मैं ले लूंगा। अब सवाल उठा अंडर राइटर का रिस्क कितना है, क्या सौ रुपए? नहीं, एक सौ दस, क्योंकि अगर पब्लिक ने ना लिया अंडर राइटर को लेने पड़ेंगे तो अंडर राइटर को देने कितने पड़ेंगे कंपनी को? एक सौ दस रुपए, क्योंकि debenture has been issued at premium, तो इशू प्राइस एक सौ दस रुपए पर कंप्यूट होगा flotation cost. So minus flotation cost जब किया एक सौ दस रुपए का दस परसेंट, हंड्रेड एंड टेन का टेन परसेंट, जो कि हुआ इलेवन रुपी। और यह आया आपका नेट प्रोसीड्स कितना हो जाएगा? नाइन्टी नाइन रुपी, निन्यानवे रुपए। तो फ्लोटेशन cost जो होगा it is always computed on the market issue price, always computed on issue price, यहां पर लिख भी देते हैं always computed on issue price. ये आगे जी 99। तो हम अगर यहां पर अपना फॉर्मूला लगाएं, KD is equal to I कितना है 10, 1 माइनस टैक्स रेट कितना था पुत्र 0.4 डिवाइड बाय, ओ बन जा भाई, net proceeds which is 99 into 100। तो अगर 10 into 1 minus 0.4 that is 6 divide by 99 into 100, 6.06% करिए जी नोट। ठीक है जी, ये वाली चीज डन हो गई। एक पॉइंट छोटा सा बता दूँगा, वैसे आगे इस चैप्टर में कई जगह हमें मिलेगा, सिर्फ थोड़ा सा ग्लिम्स आपको बता देता हूँ अभी। मैंने जैसे कहा था कि जब आप नेट प्रोसीड्स निकाल रहे हैं, नेट प्रोसीड्स वर्ड यूज होता है mainly when the debenture has been issued now. लेकिन अगर मान लीजिए कोई डिबेंचर पहले का इशू है, क्वेश्चन आपको फेस वैल्यू प्रीमियम वगैरह कुछ नहीं बता रहा, क्वेश्चन आपको यहाँ पर कह दे कि हमारा जो मार्केट प्राइस है, लेट से मार्केट प्राइस पर डिबेंचर है लेट से एक सौ पांच रुपए, ठीक है ना। इसका मतलब क्या है, बेसिकली आपका जो चीज कंपेरेबल है ना इससे, वो ये है। कंपेरेबल इन द सेंस, मान लो क्वेश्चन ने आपको फेस वैल्यू पर डिबेंचर नहीं बताया या बता दिया, प्रीमियम वगैरह के बारे में कुछ नहीं है, प्रीमियम नहीं बताया, डिस्काउंट नहीं बताया, सिंपल इतना बोला हमारा सौ रुपए का एक डिबेंचर है, लेकिन फिलहाल उसका मार्केट प्राइस एक सौ पांच रुपए है। सुनना ध्यान से, और फ्लोटेशन cost है दस परसेंट। अगर ध्यान से सोचना, आपका फेस वैल्यू सौ है अगर, मार्केट में 105 है और आपको आज नया इशू करना पड़ा तो आप कितने का इशू करोगे? ऑब्वियस 105 का, क्योंकि कोई भी पर्सन जो मार्केट से आज के डेट में आपका डिबेंचर खरीदना चाहता है उसे कितने रुपए देने पड़ेंगे? 105। तो जब वो डायरेक्ट आपके पास लेने आएगा आप उसे सस्ता क्यों दोगे? क्योंकि आपकी कंपनी की वर्थ है इतनी, इसलिए तो मार्केट में 100 वाले डिबेंचर फेस वैल्यू की वर्थ 105 है, तो आप भी उसे 105 का बेचोगे। तो उस सिनेरियो में हम क्या करेंगे, ये मैं कब बता रहा हूं, अगर क्वेश्चन है प्रीमियम डिस्काउंट वगैरह नहीं है कुछ भी, तो आप क्या करोगे, मार्केट प्राइस अगर गिवन है 105 रुपए, उसको हम यहां पर रिप्लेस करेंगे और नेट प्रोसीड निकालते वक्त मैं क्या कहूंगा, when I will find out net proceeds, तो मैं कहूंगा भैया मार्केट प्राइस है 105 रुपए, मार्केट प्राइस 105 है तो ऑब्वियसली मैं इतने का ही इशू करूंगा, यानी कि इशू प्राइस हो गया, और जो भी फ्लोटेशन cost होगा वो इस पर कैलकुलेट होगा। अगर 10% था तो 105 का 10% 10.5 हो जाएगा। इंस्टीट्यूट क्या करता है जी, इंस्टीट्यूट का क्लियर नहीं है इस मामले में, होना ऐसे चाहिए, लेकिन इंस्टीट्यूट कई बार क्या करता है, कई बार फेस वैल्यू से निकाल देता है तो कई बार मार्केट प्राइस से। हम जब भी ऐसी सिचुएशन आएगी आप दोनों में से कुछ भी कीजिए, चाहे जो मैंने अभी बताया 105 वाला वैसे कीजिए क्योंकि इंस्टीट्यूट बहुत बार ऐसे करता है, या फिर आप इसको भूल जाइए जो किया, सिर्फ फेस वैल्यू के हिसाब से कर दीजिए कि भैया फेस वैल्यू 100 रुपए माइनस फ्लोटेशन को, चाहे मार्केट प्राइस दिया भी हो उसे इग्नोर कर दीजिए। दोनों में से जो भी करें, चाहे फेस वैल्यू को लेकर नेट प्रोसीड निकालें या मार्केट प्राइस को लेकर निकालें, करना क्या है, अपना एजम्पशन लिखाना है, नोट लिखाना है। Even though market price has been given but we have assumed that the company will issue the debenture at the face value only, ऐसा लिखाओ। मार्केट प्राइस को अगर इग्नोर कर दिया ऐसा नोट, या फिर अगर आपने मार्केट प्राइस को कंसीडर किया तो क्या नोट लिखाओ, we have assumed that as the market price is 105 rupee, then the company's issue price shall also be 105 rupee and in accordance with that we have computed the KD. दोनों में से कुछ भी करो, दोनों ठीक है, लेकिन नोट लिखना होगा। नोट के बिना कर दिया तो इंस्टीट्यूट गलत कर सकता है। कोई भी सब्जेक्ट हो, this thing doesn't only apply to the FM, it applies to every subject, every chapter. जहां पर भी कुछ भी चीज वेग लग रही है, जहां पर इंस्टीट्यूट एक से ज्यादा टाइप की ट्रीटमेंट करता है, वहां पर हम कुछ भी ट्रीटमेंट करें, सिर्फ हमें क्लैरिटी से बताया आना कि भाई in the absence of information हमने ऐसे इसका ट्रीटमेंट कर दिया। ये चीज बहुत जगह मिलेगी, मैं वहां पर प्रॉपरली आपको लिखवाऊंगा। अभी सिर्फ एक चीज बताकर छोड़ दिया आपको, ठीक है ना। आज का लेक्चर समाप्त यहीं पर करेंगे और मैं आपको होमवर्क जरूर बता दूंगा। ये हमारा कॉन्सेप्ट नंबर 2 कंप्लीट हो गया। इस कॉन्सेप्ट से संबंधित दो प्रश्न हैं, मैं वहां पर लिख दूंगा। आप आएंगे यहां पर तो आपको एडिशनल क्वेश्चन फॉर प्रैक्टिस नाम का हेडिंग मिलेगा। इसमें क्वेश्चन नंबर 35 और क्वेश्चन नंबर 36 जो दिख रहा है ये कॉन्सेप्ट नंबर 2 का है, जो हमने आज किया है। Concept number 2 cost of debt irredeemable, ये दो प्रश्न रहेंगे तो इनको आप हल करके चेक कर लेंगे अपनी सॉल्यूशन बुक से। आज का लेक्चर करेंगे खत्म, मुलाकात अगले सेशन में आप सबसे, तब तक के लिए बाय बाय।